बताना है एक बार हम। हो गया सर?
हाँ सर।
ठीक है सर। ओके सर।
सर आज কোনো নিউ চ্যাপ্টার হবে?
हाँ, new chapter, new chapter sir, Share Capital and Debenture. अच्छा देखो, good evening to all of you again sir. अच्छा, Company Law, कॉर्पोरेट लॉ, जो भी नाम से बोलो सर, सब्जेक्ट तो वही है। तो बेसिकली आज के डेट में Company Law एक बहुत इंपॉर्टेंट और वाइटल टॉपिक है सर, मतलब चैप्टर है, मतलब सब्जेक्ट भी है। क्यों? क्योंकि, अ, business level day by day complex हो रहा है और गवर्नमेंट, अ, चाहता है सर कि कंपनी अच्छे से परफॉर्म करे, फंक्शन करे, डुप्लीकेसी कम करे, करप्शन कम करे, है ना सर? सिंपल बात है। लॉ का ज़रूरत क्यों पड़ता है? लॉ का, कोई भी लॉ, चाहे Company Law हो, बिजनेस लॉ हो, अ, सिविल लॉ हो, क्रिमिनल लॉ हो, क्यों ज़रूरत पड़ता है? ताकि लोग बदमाशी ना करें, है ना? अपने अपने फील्ड में, जो हर फील्ड का अपना अपना करप्शन होता है सर, ठीक है। अब लॉ को बनाया जाता है करप्शन को कम करने के लिए, है ना, या करप्शन ना हो इसको देखने के लिए। It's a very, uh, simple concept. तो now question is that sir, हम लोग, uh, करेंटली जो टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे that is, uh, Share Capital and Debenture, ठीक है। अब इससे पहले जो चैप्टर चल रहा था, जिन लोगों का नहीं हुआ वो जरूर कर ले सर, मैं बैकअप शेयर कर दूँगा, ठीक है। चैप्टर चल रहा था सर इशू ऑफ प्रॉस्पेक्टस, मतलब शेयर मार्केट में या डिबेंचर मार्केट में मार्केट से पैसा रेज करने का जो प्रोसेस है, ठीक है, मार्केट से पैसा रेज करने का जो प्रोसेस है, उसके प्रोसेस में कंपनी को अगर मार्केट से पैसा रेज करना होता है तो प्रॉस्पेक्टस इशू करना पड़ता है। और इवन मैंने आप लोगों को प्रैक्टिकली दिखाया था कि कंपनी किस तरह से प्रॉस्पेक्टस इशू करके मार्केट से पैसा रेज करता है। आप लोग जो लोग शेयर मार्केट के बारे में जानते हो, ठीक है, दे मस्ट नो कि किस तरह से रेगुलर बेसिस में मार्केट में, अ, इस, ये सब कॉन्सेप्ट चलता है सर, है ना। आप लोग जानते हो ना सर, जो लोग स्टॉक मार्केट फील्ड के साथ कनेक्टेड हो, they know very well sir, because practically ये सब चीज़ें डे टू डे मैटर हो गया है। जैसे रिसेंटली मार्केट में कुछ कंपनीज का स्टॉक आ रहा है सर, मतलब जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड होने जा रहे हैं, ठीक है। जैसे कि एक कंपनी है सर बीकाजी फूड्स बोल के, आप लोग बीकाजी का नमकीन तो खाए होंगे सर, बहुत लोग ट्रेन में बिकता है, प्लेन में बिकता है, हाँ सर, आ, रास्ते में फूड स्टोर में बिकता है। जैसे हम लोग लेस कुरकुरे जैसे खाते थे, उसी तरह से बीकाजी का, अ, नमकीन स्नैक्स चिप्स वगैरह ये सब भी होता है सर। वो ही बीकाजी मार्केट में, शेयर मार्केट में आ रहा है सर। इतना दिन प्राइवेट लिमिटेड के हिसाब से चल रहा था, अब ये स्ट-, स्टॉक मार्केट में आएगा। तो प्रीवियस जो चैप्टर था Company Law का, उससे पहले हम लोगों ने बेसिक किया था, है ना। सो Basics of company law, issue of prospectus and now अभी हम लोग बात करने जा रहे हैं sir Share Capital and Debenture, ठीक है। जिन लोगों का बेसिक्स नहीं हुआ वो एक बार बैकअप कर ले, फिर बाद में लाइव कर लेना, या इशू ऑफ प्रॉस्पेक्टस एक बार फटाफट बैकअप कर ले। मैं इशू ऑफ प्रॉस्पेक्टस पे क्वेश्चन डिस्कस करूँगा सर, क्वेश्चन आंसर, ठीक है, मतलब एग्जाम ओरिएंटेड जो क्वेश्चन आंसर होता है उसको डिस्कस करना है मुझे। तो जिन लोगों का नहीं हुआ है मैं उनको बैकअप देता हूँ, आप लोग घर पे फटाफट कर लो, ताकि क्वेश्चन आंसर डिस्कशंस पे हर कोई पार्ट ले, यही मैं चाहता हूँ, ताकि जब मैं एग्जाम ऑर्गेनाइज करूँ सबका परफॉर्मेंस लेवल अच्छा रहे सर, ठीक है। तो आज मैं क्वेश्चन आंसर ही सोचा था, फिर मैंने सोचा ठीक है कि क्वेश्चन आंसर नेक्स्ट क्लास में करते हैं, in the mean time backup लेके रिवाइज कर लीजिए एक बार, ताकि क्वेश्चन आंसर सेशंस में हर किसी का पार्टिसिपेशन बहुत जरूरी होता है सर, ताकि हर किसी को, क्योंकि क्वेश्चन आंसर तभी आपको समझ में आएगा जब आप, अ, पूरा चैप्टर को समझ जाओगे, अदरवाइज या रिवाइज कर लोगे, या अ-, अगर कॉन्सेप्ट पढ़े हो तो एक बार याद कर लोगे, तभी क्वेश्चन आंसर करना चाहिए। बहुत लोग क्या करते हैं सर, स्टूडेंट सर पहले ही क्वेश्चन आंसर स्टार्ट कर देते हैं, गलत, कभी नहीं करना चाहिए। क्वेश्चन आंसर देखने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन चैप्टर का पूरा कॉन्सेप्ट आइडिया हो जाए फिर जाके क्वेश्चन आंसर टच करना चाहिए, नहीं तो आप, अ, मतलब जब भी थोड़ा लेवल अप हो जाएगा ना, आप मुश्किल में पड़ जाओगे। ठीक है सर, आज जो चैप्टर स्टार्ट करने जा रही है बहुत इंपॉर्टेंट और वाइटल एक कॉन्सेप्ट है in our, uh, business area, in our company law area, ताकि शेयर मार्केट में, शेयर मार्केट ही क्यों, बेसिकली कंपनी लेवल में जब किसी भी कंपनी को, ठीक है, मार्केट से पैसा रेज करना होता है, अ, लोन रेज करना होता है, शेयर रेज करना होता है, उसका जो एरिया है ना वो Share Capital and Debenture बात करता है। मैं एक काम करता हूँ सर, चलो स्क्रीन शेयर करता हूँ, आपको एक एक मैटर दिखाता हूँ सर। चलो, सिर्फ हवा में बात करके कोई फायदा नहीं है ना, नॉलेज के साथ एक एक चीज का डिटेल्स बात होना चाहिए, है ना सर। तो Share Capital and Debenture जो है sir, Share Capital and Debenture ये जो कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट बेसिकली कहाँ से कौन, मतलब सेक्शन का क्या एरिया है सर, सेक्शन 43 से लेके 72, ठीक है, सेक्शन 43 से लेके 72 दिस इज द एरिया, ठीक है, इसके अंदर इस पूरा प्रोसेस को डिस्कस किया जाता है, ठीक है। सेक्शन 43 से लेके 3 से लेके 72, जिसमें कॉन्सेप्ट रिलेटिंग टू शेयर जो है वो 43 से 70 का एरिया है, और कॉन्सेप्ट रिलेटिंग टू डिबेंचर जो है वो सेक्शन 71 का पार्ट है, ठीक है। अब मैं आपको दोनों चीज दिखाता हूँ, ठीक है, मतलब मैं आपको थोड़ा प्रैक्टिकल पहले बता दूँ, मतलब आप लोगों को ऐसा फील हो सकता है कि सर लॉ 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 मतलब, मतलब नियम सुन सुन के ना लोगों का दिमाग खराब हो जाता है, ये लॉ है वो लॉ है, हाँ, और ऐसा लगता है कि सर कोई बोरिंग थ्योरी है, ठीक है, ऐसा लोगों को लगता है सर कि बोरिंग थ्योरी है, इतना कौन याद रखेगा, क्यों याद रखेगा। पर सर बात याद रखने का नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है इसका प्रैक्टिकल यूज का। अगर आप इस चीज का प्रैक्टिकलिटी समझ जाते हो ना, तब आप समझ समझ पाओगे कि ये याद रखना कितना ज़रूरी है।
Good evening sir.
हाँ गुड इवनिंग संपत ठीक है, ये याद रखना कितना ज़रूरी है, अगर आप इसका प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट पता लगोगे ना, तभी जाके आपको पता चलेगा। अदरवाइज़ आप कैसे समझ, कैसे समझोगे, ठीक है, नहीं तो आपको ये सब बस लंबा लंबा थ्योरी नज़र आएगा, है ना? ऐसा लगेगा कि बाप रे बाप, इतना पढ़ना पड़ेगा। हाँ मतलब ऐसे ही थोड़ा सा लोडेड होता है C S C S C M A का पढ़ाई, और साथ में जब इतना बड़ा बड़ा प्रोविजंस लॉ याद करना पड़े तो ये रियली मुश्किल करता है है ना? सो, लेकिन सर ऐसा नहीं है, आप अगर समझ के करोगे सारा पॉइंट याद कर पाओगे, याद रख भी पाओगे और एग्ज़ाम में भी ज़रूरत के हिसाब से जहाँ जितना ज़रूरी है वो लिख पाओगे, ठीक है? लेकिन लेकिन किंतु परंतु एक ही बात है सर, आपको इसका प्रैक्टिकलिटी का आइडिया होना चाहिए कि ये जो मैं पढ़ रहा हूँ इसका यूज़ कहाँ है, रियल लाइफ में किस तरह से काम होता है, वही जानना है सर, ठीक है? हर चीज़ नियम के आधार पे होता है, ठीक है? और day by day business world इतना कॉम्प्लेक्स हो गया है, हर चीज़ में नियम मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। अगर नियम के बाहर जाके काम करेंगे ना तो ये मुश्किल होता है सर कि वो करप्शन हो जाता है, वो बेसिकली मतलब एक तरह का धोखा हो जाता है, ठीक है? तो नियम के आधार पे चलना है सर, ठीक है? तो सेक्शन 43 से लेके 72 ऑफ़ कंपनीज़ एक्ट 2013, ठीक है, जो हमें शेयर के बारे में एंड डिबेंचर्स के बारे में बात करेगा और जो कंपनी के लिए इतना ज़रूरी एक कॉन्सेप्ट है। अब जो मैं आपको बार बार तब से बोले जा रहा हूँ सर, प्रैक्टिकलिटी, ठीक है, मतलब इस चैप्टर का रियल लाइफ यूज़ क्या है, ठीक है। जैसे कि हम लोग प्रीवियसली एक चैप्टर पढ़े थे सर, प्रॉस्पेक्टस, याद होगा आप लोगों को, prospectus and allotment of securities. आप लोग जो लोग बचपन में कंपनी अकाउंट्स पढ़ के आए हो, ठीक है, क्लास इलेवन मतलब इलेवन ट्वेल्व में या फिर फाउंडेशन लेवल में, ठीक है, जो लोग ऑलरेडी कंपनी अकाउंट्स पढ़ चुके हो, दे मस्ट नो कि कंपनी अकाउंट्स जब होता है सर, तो कंपनी अकाउंट्स के अंदर एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सर। हम लोग वहाँ पर ये चीज़ देखे हैं कि ये जो शेयर सिक्योरिटी अलॉटमेंट, ठीक है, ये चीज़ कहाँ होता है सर? ये जो प्रॉस्पेक्टस का इशू है, ये जो प्रॉस्पेक्टस का कॉन्सेप्ट है, इसमें क्या होता है, बैंक, हम लोग जर्नल एंट्री करते थे, याद है सर? बैंक अकाउंट को डेबिट करते थे, है ना, बैंक टू शेयर एप्लीकेशन, ठीक है, फिर शेयर एप्लीकेशन, शेयर अलॉटमेंट का जर्नल एंट्री, ठीक है। मैं अभी अकाउंट्स में बात नहीं करूँगा, बस इतना याद दिलाना चाहूँगा आपको कि शेयर एप्लीकेशन, शेयर अलॉटमेंट, ठीक है, फॉरफीचर, याद आ रहा है सर आप लोगों को? बस मुझे इतना बताओ, थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है ना? स्कूल लेवल में भी पढ़ाया जाता है सर, ठीक है। तो ये जो कुछ भी होता है ना कि पहले बैंक टू शेयर एप्लीकेशन होगा, फिर शेयर एप्लीकेशन से अलॉटमेंट में जाएगा, फिर अलॉटमेंट के बाद उसमें final call, second call, final call, ठीक है, अगर कोई पैसा नहीं देता है तो उसको फॉरफिट कर लिया जाएगा, ठीक है, फिर फॉरफीचर ऑफ शेयर को री इशू किया जाएगा, ठीक है, एक लंबा प्रोसेस होता था, ठीक है। अब देखो अकाउंट्स में हम लोग जर्नल एंट्री करके उस प्रोसेस को याद रखते थे, लेकिन इस प्रोसेस के बारे में कहीं तो लिखा होगा।
इस प्रोसेस के बारे में कहीं तो लिखा होगा जो हमें prospectus and allotment of securities में पता चला था। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ sir share capital and debenture के बारे में। कंपनी को जब जब पैसा का जरूरत होता है वो मार्केट से पैसा रेज करने के लिए आ जाते हैं। ये क्या है? ये प्रॉस्पेक्टस है। इसको क्या प्रॉस्पेक्टस बोलते हैं sir? Draft red herring prospectus. जो लोग ऑलरेडी प्रॉस्पेक्टस का क्लास कंप्लीट कर चुके हो, ठीक है, मोस्ट प्रॉब्ली तीन या चार लेक्चर है प्रॉस्पेक्टस के ऊपर, अगर आप लोग गो थ्रू करोगे तो आपको पता चलेगा प्रॉस्पेक्टस में मतलब हर एक पॉइंट पे मैंने बात किया, ठीक है। मतलब लीगल प्रोविजंस तो आपने पढ़ा ही, साथ में प्रैक्टिकल लाइफ में इसका यूज क्या है वो भी आप लोगों ने जाना, ठीक है। आज भी उसका जरूरत पड़ेगा, क्यों? क्योंकि प्रॉस्पेक्टस इशू करके ही मार्केट से कैपिटल रेज किया जाता है। अब देखो बीकाजी फूड्स का प्रॉस्पेक्टस लेके मैं आपके सामने हाजिर हुआ, क्या आप लोगों को दिखाई दे रहा है सर? हेलो, क्या आप लोग स्क्रीन में बीकाजी फूड्स का प्रॉस्पेक्टस देख पा रहे हो? क्या लिखा है? ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस। क्या लिखा है देखो नीचे देखो थोड़ा सा, ये सब भी, ये सब मैंने प्रॉस्पेक्टस चैप्टर में भी बोला था, लेकिन मैं वापस आपको दिखा रहा हूँ। Section 32 of the companies act 2013 दिखाई दे रहा है सर? बोलिएगा सर।
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, मतलब जो कुछ भी होता है एज पर लॉ होता है, ठीक है। अब ये तो मार्केटिंग है, अब ये जो बीकाजी ने जो दिया ये मार्केटिंग है, ठीक है। अब अगर आप इस कोड को, क्यूआर कोड को स्कैन करो, आपको प्रॉस्पेक्टस का पीडीएफ कॉपी मिल जाएगा। आप लोग कर सकते हो, अपने मोबाइल में इसको ले सकते हो सर, इस क्यूआर कोड को स्कैन करके डायरेक्टली ले सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप, मैं जिस तरह से निकालता हूँ सेबी के साइड से, आप वहां से भी ले सकते हो। मैं ये सब सेबी के साइड से निकाला सर, ठीक है। Security exchange board of India, हमारे देश में जो शेयर मार्केट को चलाने वाला ऑर्गेनाइजेशंस, ठीक है, लीगल ऑर्गेनाइजेशंस, गवर्नमेंट का ही एक हाथ, ठीक है। गवर्नमेंट तो सारा काम अकेला नहीं करता, ऑर्गेनाइजेशंस बना के काम करता है। तो बीकाजी क्या करने आ रहा है सर? सिर्फ बीकाजी को चाहिए पैसा। पैसा मतलब बिजनेस के लिए पैसा क्या होता है? पूंजी होता है सर, पूंजी, कैपिटल। बीकाजी को चाहिए कैपिटल। अब कैपिटल मार्केट से रेज करना है तो उसका एक प्रोसेस है। अब ये Share Capital है और एक डिबेंचर भी होता है सर। डिबेंचर और Share Capital में क्या फर्क है सर? शेयर मतलब बेसिकली अगर आप इस बीकाजी का शेयर खरीदोगे ना तो आपको बीकाजी में ओनरशिप मिलेगा, मतलब बीकाजी का एक टुकड़ा आपके पास भी होगा, बीकाजी का बिजनेस का एक टुकड़ा आपके पास भी होगा। बहुत बड़ा बिजनेस कर रहा है सर बीकाजी, ठीक है। जैसे हल्दीराम है, है ना, बड़े बड़े बिजनेसेस है मार्केट में, बट बीकाजी बहुत बड़ा बिजनेस बनाया रिसेंट ट्रेंड में, जैसे हल्दीराम प्रभु जी ने बनाया, सिमिलर टाइप ऑफ, ठीक है। तो बीकाजी का जो बिजनेस है, इसका मैं आपको अगर थोड़ा वैल्यूएशन दिखाऊं, आपको पता लगेगा कि ये बिजनेस कितना बड़ा है और इसको करेंटली कितना पैसा का जरूरत है और ये मार्केट में कितना शेयर, कितना शेयर ये मार्केट में इशू कर रहा है। चलो देखो, इशू साइज देखोगे, ये देखो सर, अप टू।
कितना है सर? काउंट करो सर, ये साइज है सर,
দু কোটি তিরানব্বই লাখ তিয়াত্তর হাজার নশো চুরাশি।
बस, ठीक है। दो करोड़ ninety three lakh, two crore ninety three lakh seventy three nine eighty four equity share, ठीक है। इतना शेयर ये मार्केट में लेके आ रहे हैं। अब एक एक शेयर का वैल्यूएशन करना पड़ता है, तो कम से कम एक टका भी हो सकता है, दस टका भी हो सकता है, और मार्केट प्राइस उसका प्रीमियम होता है।
স্যার তাই
हाँ बोलो सर।
স্যার এই এই যে স্যার শেয়ারের কোয়ান্টিটি, এটা তো সেই বিজনেসের যত ভ্যালুয়েশন মানে ওই ক্যাপিটাল তার উপর বেসিক করে হয় না?
यस सर, बिजनेस का जो वैल्यूएशन है उसके बेसिस में होता है, ठीक है, फेस वैल्यू के बेसिस में, और कंपनी के पास जितना कैपिटल है।
তো স্যার এই যে এই যে স্যার শেয়ারটা যে ধরুন মার্কেটে নিয়ে আসছে, এটা তো পাবলিক শেয়ার, মানে পাবলিক কিনছে, তো সেই ক্ষেত্রে তো ধরুন আহ, মানে এটা তো মানে আহ, কোনো পার্সেন্টেজে বলা যায় না যে হান্ড্রেড পার্সেন্টই শেয়ার বেরিয়ে গেছে কি সেভেন্টি পার্সেন্ট বেরিয়েছে না fifty percent share public issue করেছে, সেরকম তো কোনো ব্যাপার নেই।
हाँ बोलो। यस, पब्लिक खरीदा, हाँ बोल, हाँ बोल।
ডিভাইড করে শেয়ার হয়েছে তত শেয়ার মার্কেটে ছেড়ে দিয়েছে।
नहीं ये, हाँ मतलब, हाँ मतलब इसका मेन कॉन्सेप्ट है सर कि, आ, कि इसके पास एक ऑथराइज, ऑथराइज Share Capital है। ये सब आपको मैं बेसिक्स में पढ़ाया था ना, Company law के बेसिक्स में ऑथराइज कैपिटल होता है, ठीक है।
হ্যাঁ স্যার।
अगर मानो आपके पास टोटल, अ, सौ करोड़ का ऑथर, अ, मतलब सौ करोड़ क्या, हजार करोड़ का मानो अथॉरिटी है, ठीक है। अब थाउजेंड करोड़ का अथॉरिटी है, बड़ा बिजनेस है तो हजार दो हजार करोड़ तो हो ही जाता है कम से कम। अब हजार करोड़ में से जैसे करंट जो रिक्वायरमेंट है इसका आठ सौ अस्सी करोड़ का रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अब हजार करोड़ का जो वैल्यूएशन होगा, ठीक है, उसके हिसाब से जो नंबर ऑफ शेयर से डिस्ट्रीब्यूट करके फेस वैल्यू के हिसाब से ये हिसाब निकालते हैं। मैं आपको हिसाब कैसे होता है मैं आपको दिखाऊँगा, ठीक है, थोड़ा वेट कर जाओ। बट कॉन्सेप्ट इज दैट उसके पास जो ऑथराइज है, ठीक है, ऑथराइज कैपिटल से, ये सब बेसिक का क्वेश्चन आप पूछ रहे हो सर, मैं Company law के बेसिक्स में,
মানে স্যার না না মানে স্যার আমি বলতে চাইছি মানে এইটার ক্ষেত্রে যেরকম হয় যে আহ, যেটা ধরুন ওই মেম্বারদের ক্ষেত্রে যে শেয়ার থাকে সেটাতে সেই শেয়ারতে এই শেয়ারকে ধরা হয় না।
हाँ मेंबर का ही शेयर है सर, ये देखो ना ये क्या बोल रहा है।
না না মানে স্যার এটা বলছি না, মানে বলছি এই যে ধরুন কোম্পানি যে মেম্বার শেয়ার হয় যেটা, যে কোম্পানি ধরুন এই টোয়েন্টি পার্সেন্ট ধরুন আজকে আমি হোল্ডিং করলাম, তো টোয়েন্টি পার্সেন্ট শেয়ার হোল্ডিং মানে আমার, মানে আমি কোনো টোয়েন্টি পার্সেন্ট হোল্ডিং এ ভোটিং রাইটটা আমি পেলাম, সেই ক্ষেত্রে আমার হোল্ডিং রয়েছে।
हम्म हम्म
কিন্তু এটা তো পাবলিক শেয়ার, এটাতে তো কারো কোনো এরকম হোল্ডিং হতে পারবে না সেই ক্ষেত্রে, যে মানে কোম্পানি কোনো ডিসিশনে তো পাবলিক তো কোনো কিছু ঢুকতে পারবে না।
नहीं सर ऐसा नहीं है, आपको मैं समझाता हूँ। देखो बेसिकली इस कॉन्सेप्ट में क्या है, जैसे ये कंपनी इतना शेयर लेके मार्केट में आ रहा है, ठीक है। अब ये मार्केट में ये शेयर इशू करेगा, इशू करेगा और पब्लिक इसको खरीदेगा, ठीक है। अब ये शेयर ऑफर फॉर सेल है। ऑफर फॉर सेल का मतलब क्या है, ये भी मैंने प्रॉस्पेक्टस चैप्टर में पढ़ा था, याद है सर? प्रॉस्पेक्टस चैप्टर के अंदर हम लोगों ने यही तो पढ़ा था। प्रॉस्पेक्टस के अंदर आप लोगों ने क्या क्या देखा कि कंपनी जब मार्केट में शेयर इशू के लिए आता है तो कंपनी के पास तीन रीजन होता है, एक आईपीओ होता है, एक एफपीओ होता है, एक ऑफर फॉर सेल होता है, ठीक है। अब आईपीओ क्या होता है, जब कंपनी फर्स्ट टाइम आता है उसको आईपीओ बोलते हैं। एफपीओ क्या होता है, जब आईपीओ लाने के बाद कंपनी को सेकेंड टाइम वापस पैसा चाहिए होता है पब्लिक से तो फॉलो ऑन पब्लिक ऑफ़र करते हैं। और ओएफएस या ऑफ़र फॉर सेल क्या होता है, जो कंपनी के अंदर का एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है, पुराना शेयर होल्डर जो कंपनी का पुराना मेंबर है, वो मार्केट मतलब कंपनी को छोड़ के जाना चाहता है, ठीक है? बिकॉज़ वो काफ़ी दिन से कंपनी का शेयर होल्ड करके रखा था, अब उनको लगता है कि बहुत दिन हो गया, मैंने बीकाजी में इन्वेस्ट किया था, अब कंपनी को बोल रहे हैं कि भाई हमें पैसा चाहिए, ठीक है, प्रॉफिट बुक करके निकलना है। तो ऐसे सिचुएशंस में बीकाजी जैसे कंपनी के पास इतना पैसा अगर है नहीं, या फिर हो सकता है कि उसको लग रहा है कि अगर मैं पब्लिक इशू करके पब्लिक से पैसा रेज कर लूँ और फिर उसके ऊपर बेस करके मुझे जो पैसा मिल जाएगा आ, उसके ऊपर बेस करके पब्लिक मतलब बेसिकली जो एग्जिस्टिंग मेंबर है उनका शेयर हम लोग खरीद लेंगे। सिंपल बात है सर। ये मार्केट का जो शेयर मार्केट है ना, ये घूमता रहता है सर। मतलब इतना दिन बीकाजी में मानो मेरा शेयर होल्डिंग है, मान के चलो एग्जाम्पल, ठीक है, मतलब ये जब प्राइवेट लेवल में ऑपरेट कर रहे हैं इसमें मानो मेरा शेयर है। अब मैं बीकाजी का शेयर होल्ड करके ऑलरेडी हूँ सर, ठीक है, इस मेरे इतना शेयर में से मेरा भी कुछ शेयर है, मानो मेरे पास पाँच हजार शेयर है, ठीक है, या दस हजार शेयर है, मानो मानो कि मैं एकदम स्टार्टिंग टाइम से बीकाजी का शेयर होल्ड करके रखा हूँ, ठीक है। अब ये शेयर मैं बेचना चाहता हूँ, कंपनी उस बेचने में काम कर रहा है। अब आप लोगों में से किसी को लगता है कि भाई हमें बीकाजी का शेयर चाहिए क्योंकि बीकाजी का बिजनेस में ग्रोथ है, तो अगर आपको लगता है कि बिजनेस में वैल्यूएशन है, बिजनेस में ग्रोथ है, तो आप शेयर खरीदोगे। अगर आपको लगता है कि मार्केट में इसका ग्रोथ नहीं है, वैल्यूएशन नहीं है, तो शेयर खरीद लोग नहीं खरीदेगा। अगर नहीं खरीदेगा तो इशू नहीं होगा। लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट है, ज्यादातर केस में मतलब 99% चांसेस, 99.99% चांसेस है सेबी वैसा कंपनी को ही मौका देता है जिसका मार्केट में ये लिक्विडिटी रहता है। अब बीकाजी का ये शेयर बिक जाएगा सर, ऑलरेडी मैं आपको रिपोर्ट देता हूँ सर, मैं आपको रिपोर्ट देता हूँ कि कंपनी ऑलरेडी मार्केट में जो सिचुएशंस में है, मतलब ये ऑलरेडी कब से आया है सर, इसका आईपीओ प्रोसेस ऑलरेडी चालू हो चुका है ये तीन नवंबर को, मतलब कल से चालू हुआ है, चलेगा सात तारीख तक, ठीक है, बीकाजी फूड्स इंटरनेशनल लिमिटेड, ठीक है। अगर इसका फाइनेंशियल कंडीशन भी देखना चाहते हो करंट लेवल में, तो कंपनी का 2019 में रेवेन्यू अर्न था 910 करोड़ का रेवेन्यू, ठीक है, उसमें कंपनी को प्रॉफिट हुआ था 50 करोड़ का। 2020 एंड में कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा हजार बिरासी करोड़ का, मतलब ये कोरोना पीरियड के अंदर 56 करोड़ का प्रॉफिट, कोरोना पीरियड में भी कंपनी ने बिजनेस किया और इस तरह से कंपनी को प्रॉफिट हुआ। मार्च 2021 में कंपनी का प्रॉफिट रेवेन्यू और बढ़ा, मतलब सेल और इंक्रीज हुआ, कंपनी का प्रॉफिट में और इंक्रीमेंट नजर आया। एंड अभी तक सितंबर 2021 तक कंपनी का सेल का हालत 777.13 करोड़ का रेवेन्यू है, जिसमें कंपनी ऑलरेडी 40 करोड़ का प्रॉफिट करके बैठा हुआ है।
ये लास्ट तीन साल का कंपनी का फाइनेंशियल स्नैपशॉट है। अब इसका मतलब आपको क्या लग रहा है, कंपनी के बिजनेस में अगर दम है, अगर आप किस कंपनी के शेयर होल्डर बनते हो तो आपको फायदा है, मतलब एक कॉमन सेंस क्या कहता है, ठीक है। हाँ, अब सवाल ये उठता है, क्वेश्चन जो लोग एनालिस्ट है, जो मार्केट की, जैसे हम लोग STOCK market Classes में ये सब एनालिसिस करते हैं, क्या ये प्राइस रेंज 285 से लेके 300 का शेयर दाम, ये क्या रीजनेबल है? सर मार्केट रिसर्च के हिसाब से ये थोड़ा हाई रेंज में है, ठीक है, बहुत हाई नहीं, लेकिन जिस हिसाब से इस बिजनेस का ब्रांड वैल्यू है, हाईली ब्रांड वैल्यू है सर, इसका ब्रांड वैल्यू के हिसाब से इसने प्रीमियम चार्ज कर रहे हैं, मतलब थोड़ा प्रीमियम हाई है। और इंडिया में ही नहीं, बीकाजी का बिजनेस भारत के 22 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी को छोड़ के इंडिया के बाहर और भी 35 कंट्रीज में ये अपना प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करता है, जिसमें 4.60% ऑफ द कंपनी सेल्स होता है। मतलब अगर 100 में से कम से कम 5% सेल्स सिर्फ America, Europe, Middle East, Africa के ऊपर बेस करके है। तो ये है बिजनेस का एक ओवरऑल एरिया। क्या बेचता है? भुजिया, नमकीन, पैकेज स्वीट्स, पापड़, वेस्टर्न स्नैक्स, मिला, मिला जुला के फ्रोजन फूड। और आजकल आप लोगों को मैं एक चीज बता दूँ, ट्रेन के अंदर आईआरसीटीसी के अंदर भी जो प्रोडक्ट बिक रहा है वो आईआरसीटीसी का टेंडर बीकाजी ने लिया है, ठीक है। तो ज्यादातर केस में आप देखोगे कि आईआरसीटीसी में भी बीकाजी का प्रोडक्ट बिक रहा है। एक टाइम था जब लेज कुरकुरे का बिकता था, अब, अब आईआरसीटीसी में लेज कुरकुरे कम बिकता है, आईआरसीटीसी का प्रोडक्ट ज्यादा बिकता है, वो टेंडर खरीदना पड़ता है। तो that's a different start story. But point is that कि सर कंपनी को चाहिए पैसा। अब अगर मैं इसका हिसाब बताऊं आपको कि ये जो मार्केट में आईपीओ लेके आ रहा है, ठीक है, Share Capital जो रेज करना चाहता है, देखो सर मैं आपको एकदम प्रैक्टिकल चीज में बात कर रहा हूँ, अभी लीगल मैटर में बात करना मैंने अभी तक चालू ही नहीं किया। जो कॉर्पोरेट लॉ आपको सिखाता है वो बेसिकली इस पूरा प्रोसेस को संभालने का जो तरीका है उसको लॉ कहते हैं सर, ठीक है। Bikaji Foods International IPO sales through day two bidding process, मतलब काफी अच्छा सेल्स हुआ है इसका, मतलब अच्छा मार्केट में फ्लो हुआ है। रुपीज 881 करोड़ का आईपीओ ऑफर है इसका, ठीक है। Bikaji Foods International sale through on second day, मतलब आज दूसरा दिन है, जिसमें ऑलरेडी 67% बिड हुआ है first day of the booking build, book building process. और इस प्रोसेस को बुक बिल्डिंग प्रोसेस भी कहते हैं। ये हम लोगों को पता चल गया था कहां पर सर बुक बिल्डिंग प्रोसेस के बारे में, ये प्रोस्पेक्टस चैप्टर में पढ़ा था सर, बुक बिल्डिंग। ये एग्जाम में सवाल करते हैं बुक बिल्डिंग क्या है, तो ये जो आईपीओ इशू करके कंपनी जो मार्केट से पैसा रेज करते हैं, इस प्रोसेस को बुक बिल्डिंग बोलते हैं सर। जैसे देखो बीकाजी का बुक बिल्डर कौन है, ये देखो कौन कर रहा है, बुक रनिंग लीड मैनेजर, ये भी मैंने आपको प्रोस्पेक्टस चैप्टर में बताया था, ठीक है। कौन है book builder sir? J M Financials, Axis Capital, IIFL Securities, Intensive Fiscal Service Private Limited, Kotak Investment Banking. They are also investment banker and more, more properly they are known as underwriters.
इनको अंडर राइटर्स कहते हैं अकाउंटिंग लैंग्वेज में। मतलब मार्केट से इनका पैसा रेज करने का पूरा काम ये सब कंपनी करेगा। अगर शॉर्टफॉल होगा तो ये लोग अपने पॉकेट से देगा। यही कॉन्सेप्ट, यही तरीका होता है। तो मतलब ये जो बुक रनिंग लीड मैनेजर होता है, ये अंडर राइटर्स जिसको मैं बोल रहा हूँ, ये अंडर राइटर का काम बहुत रिस्की है, बट ये हाई, मतलब देखो ये बहुत कोई छोटा मोटा बंदा नहीं होता। इनके पास हजार करोड़, दो हजार करोड़, पाँच हजार करोड़, दस हजार करोड़ का कैपिटल होता है, ठीक है। और वो मार्केट में बिजनेस का ये पैसा रेज करने का काम करता है, बदले में ये कमीशन खाता है। अगर शॉर्टफॉल होता है तो अपने पॉकेट से देना पड़ता है, वही रिस्क है इनका, ठीक है। तो ये सब जितना आप लोग धीरे धीरे अकाउंट्स पढ़ोगे, फाइनेंस करोगे, ठीक है, लॉ में तो आपको जानना ही है, ठीक है। अब इस पूरा प्रोसेस को जो देख रहा है, इस पूरा ड्राफ्टिंग कॉन्सेप्ट को जो मेंटेन कर रहा है, वो कौन है? वो चार्टर्ड अकाउंटेंट, वो कंपनी सेक्रेटरी है। और इस बिजनेस के अंदर जो पूरा इसका अकाउंट्स मेंटेन किया गया है, इसका जो फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है, वो कौन देखता है? चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट देखता है। देखोगे इसमें कॉन्टेक्ट पर्सन का नाम भी लिखा होता है कि अगर कोई भी पॉइंट में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, समथिंग लाइक दैट कंपनी के लीगल इश्यूज में, इज द दिव्या नवानी, ठीक है। Divya Navani is a company secretary and compliance officer, ठीक है। और, और मजा का बात है सर कि बिजनेस का जो पूरा फाइनेंशियल स्ट्रक्चर है, ठीक है, इस पूरा फाइनेंशियल स्ट्रक्चर मतलब ये प्रोस्पेक्टस है, प्रोस्पेक्टस के अंदर क्या मिलता है? प्रोस्पेक्टस के अंदर, अंदर कंपनी का फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन मिलता है, कंपनी का मैनेजमेंट रिपोर्ट मिलता है। अब इस पूरा कॉन्सेप्ट को ड्राफ्ट कर, कौन करता है लीगली? CS. बट इसका पूरा मतलब CS के लिए अकेला पॉसिबल नहीं होता, इसका पूरा मैथमेटिकल एरिया, ठीक है, कैलकुलेशन एरिया, वैल्यूएशन एरिया, ये CS का काम नहीं है। जैसे एक सिंपल बात करता हूँ, जैसे इस शेयर का दाम कितना रहेगा मार्केट में, मतलब ये जो कंपनी का शेयर का दाम 285 से लेके 300 के बीच में रहेगा, ठीक है। अब इसमें से जो जिसमें ज्यादा बीड होगा मार्केट में वो प्राइस इसका ज्यादा सेल होगा। फिर अगर ओवर सब्सक्रिप्शन होता है, ओवर सब्सक्रिप्शन क्या होता है, अगर जितना डिमांड है, मतलब अगर हाई डिमांड हो जाता है, ठीक है, तो शेयर का दाम इससे ज्यादा दाम पे लिस्टेड होता है, ठीक है। मतलब बीका जी का शेयर लेने के लिए हर कोई पागल हो जाता है अगर, ठीक है, मतलब मानो कि जितना इसका मार्केट स्ट्रक्चर है उससे ज्यादा लोग डिमांड कर रहे हैं, तो बीका जी का शेयर 300 की जगह 350 में लिस्टेड हो सकता है, ठीक है। मतलब ये फिफ्टी रुपीज प्रीमियम लिस्टिंग हो गया। अब जो लोग बीका जी का शेयर खरीदेगा वो इसी, इसी कॉन्सेप्ट के साथ बीका जी का शेयर लेने का चांसेस है कि अगर ये 300 का शेयर 350 हो जाए, अगर 400 हो जाए, ऐसा हुआ है सर। ऐसा रिसेंट ट्रेंड में और भी स्टॉक है जिसमें मैंने स्टॉक मार्केट, जो हम लोग का डेली मॉर्निंग में मेरा STOCK market Classes चलता है, ठीक है, जिसमें मैं ट्रेडिंग, इन्वेस्टमेंट, आपका फ्यूचर एंड ऑप्शंस, ये सब चीज़ों के ऊपर स्टूडेंट्स को NISM वगैरह के लिए मुझे पढ़ाना पड़ता है, जो लोग स्टॉक मार्केट करता है या फिर जो लोग CSCM में फाइनल लेवल के लिए भी पढ़ता है, CS एग्जीक्यूटिव में भी कुछ पेपर्स है, तो सभी चीज़ों में है सर, ठीक है। तो मुझे ये सब ऐसे भी पढ़ाना पड़ता है, लेकिन वो स्टॉक मार्केट ऊपर के ऊपर बेस करके बात है, तो मैं अभी ज़्यादा स्टॉक मार्केट के बारे में बात नहीं करूंगा, मैं आपको एक प्रैक्टिकलिटी के बारे में आइडिया दे रहा हूँ, ठीक है। अब ये कंपनी का शेयर 300 होगा और दो सौ पचासी से लेके तीन सौ के रेंज में होना चाहिए, इसका वैल्यूएशन डिसाइड करना, ये CS का काम नहीं होता सर। इसमें चार्टर्ड अकाउंटेंट, कॉस्ट अकाउंटेंट, इनका बड़ा रोल प्ले होता है सर, ठीक है, because they know the accounts, they know the costing, ठीक है। तो दैट्स वाई, दैट्स वाई कि ये एक कंपनी का मार्केट में शेयर आना, ठीक है, एक कंपनी का मार्केट में शेयर आना, कंपनी का शेयर इशू होना, ठीक है, फिर उस पूरा प्रोसेस को देखभाल करना, ये किसी एक का बस का बात नहीं है। इसमें एक बहुत बड़ा टीम का वर्क होता है, ठीक है, जिसमें CA, CS, CMA सभी कोई मिलके काम करते हैं। तो अगर आप कंपनी का प्रोस्पेक्टस मैं कहाँ से डाउनलोड किया, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैंने जहाँ से डाउनलोड किया आप भी वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ये देखो, ये मैंने सेबी, हाँ बोलो सर।
আচ্ছা বলছিলাম মানে এই যে ধরুন এটা ধরুন একটা মালিকের কোম্পানি, মানে তার তো পুরো তার নিজস্ব অধিকার।
हम्म हम्म
তো সেই ক্ষেত্রে এই যে ধরুন এই যে শেয়ারটা যে ইস্যু হচ্ছে মার্কেটে, মানে যতটা শেয়ার ইস্যু হোক না কেন, তাহলে কি মানে তার থেকে মালিকানা কি কমে যাচ্ছে?
हम्म
তার তো মালিকানা কিছু তো কমবে না সেই ক্ষেত্রে।
नहीं, ऐसा बात नहीं है। अगर वो अपना अपना शेयर होल्डिंग छोड़ के देख भाई, अगर मैं मालिक हूँ बट मेरे पास पैसा नहीं है, ठीक है, मैं मालिक हूँ पर मेरे पास पैसा नहीं है, तो अगर मुझे कंपनी का पैसा चाहिए हो तो मुझे अपना अपना परसेंटेज
না মানে স্যার ওটা তো আলাদা জিনিস, যে, যে মেম্বাররা এসে ধরুন আমাকে টাকা দিচ্ছে, শেয়ার নিচ্ছে, মানে ওটা তো হোল্ডিং যেটা অনেক পার্সেন্টেজে নিতে হয়, সেটা তো আলাদা।
नहीं,
মানে যেটা পাবলিক ইস্যু করছি, সে পাবলিক ইস্যুর ক্ষেত্রে কি পাবলিকরা যেটা কিনছে সেটা কি আমার থেকে অধিকার চলে যাচ্ছে, সেটা জিজ্ঞেস করছি।
ऑब्वियसली ऑब्वियसली।
सर ये क्वेश्चन क्या था?
সেটা পাবলিক পাবলিক আন্ডারে হয়ে যাচ্ছে পুরো ব্যাপারটা গিয়ে।
और भी कोई कुछ कह रहा है, एक सेकंड बोलो सर।
सर ये क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं?
सर ये बंगाली में मुझे यही पूछा कि कि सर अ, अगर कोई कंपनी अपना शेयर मार्केट में सेल करता है, ठीक है, तो जो ओरिजिनल ओनर है कंपनी का, क्या उसमें उसका जो शेयर होल्डिंग है वो क्या कम हो जाता है? मानिए आपका कंपनी है, आपके कंपनी में आपका शेयर होल्डिंग तो होगा ही, ठीक है, आप हंड्रेड परसेंट शेयर होल्ड करते हो, लेकिन कल अगर आप चाहते हो कि आपके कंपनी में कोई और आए, तो क्या उसमें आपका जो मालिकाना है, आपका जो शेयर होल्डिंग है, क्या उसमें फर्क पड़ेगा? यही सवाल है उसका।
तो क्या पड़ेगा सर?
हाँ बिल्कुल फर्क पड़ता है सर, ठीक है, बिल्कुल फर्क पड़ता है, लेकिन हाँ कंपनी इसको कंट्रोल करता है। ऐसे कंपनी हमेशा चाहते हैं कि 51% शेयर होल्डिंग प्रमोटर के हाथ में रहे सर, ठीक है, क्योंकि अगर 51% का होल्डिंग किसी और के पास चले जाए तो कंपनी उसके उसका हो जाता है, मतलब उसमें आ, वो क्या हो जाता है सर, वो होल्डिंग कंपनी बन जाता है, ठीक है,
হোল্ডিং সাবসিডিয়ারি মতন যাবে।
हाँ सर हाँ याद
हाँ ठीक है, कंट्रोल कंट्रोल हाथ से छूट जाता है, ठीक है।
মানে স্যার এই যে যে করে সেটা কি হলো
हाँ वो अ, उनको ज्यादा
एक जन,
পার্সেন্টেজ?
राइट्स हो जाता है कंपनी का डिसीजन लेने का ना।
एक जन बोलो, एक जन, हाँ very good Sonu, very good, ठीक है, हाँ बोल ये।
बोल संपत क्या बोल रहा था?
তাহলে স্যার তাহলে স্যার যত পার্সেন্ট মানে এই মার্কেটে যেটা ইস্যু করছে তাহলে সেটা কি কোনো পার্সেন্টেজ ইস্যু করে যে টোয়েন্টি পার্সেন্ট থার্টি পার্সেন্ট এরকম কিছু ছাড়ছে?
हाँ ऑब्वियसली ऑब्वियसली जैसे हाँ।
ওটা হিসেবেই ছাড়ে মানে ফিফটি পার্সেন্ট নিচেই সবাই ছাড়ে।
नहीं हिंदी में बोलना हिंदी में बोलना हिंदी में।
हाँ? नहीं सबको हिंदी थोड़ी ना आता है तेरे जैसा हाँ? मैं तो बोल दिया उसका सवाल का जब आंसर क्या क्या उसका उसका क्या मन में चल रहा है वो क्या सवाल कर रहा है मैं तो बोला। अच्छा अगर किसी को हिंदी बोलना नहीं आता है ठीक से ठीक है तो वो क्या करेगा सर? अब वो बंगाली उसका है वो बंगाली बोला तुमको क्या है? चुप रहो हाँ? अरे कोशिश करे ना अगर किसी को हिंदी आता है तो हिंदी में सवाल करे तो सब मतलब एक्चुअली सब जानना चाहता है कि क्या बात कर रहा है सर। ओके संपत।
হ্যাঁ স্যার।
<laughs> ठीक है सर कोई बात नहीं। अच्छा देखो जैसे ये एल आई सी आई ठीक है? अब एल आई सी आई इतना दिन गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया का फुल्ली ओन्ड था लेकिन गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया अपना कुछ स्टेक छोड़ा तभी जाके आज एल आई सी मार्केट में सेल हो रहा है ठीक है? एल आई सी इतना दिन फुल्ली गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया का था लेकिन करेंटली एल आई सी का कुछ परसेंटेज ऑफ़ शेयर गवर्नमेंट को छोड़ दिया। ये देखो Nirmala Sitharaman IPO is expected हो गया सर इसका मार्केट में आ गया। अभी जो लोग भी इन्वेस्ट किया था आईपीओ में लॉस में जा रहे हैं बट वो अलग बात लॉस में जा रहे हैं कि इसमें जा रहे हैं। सर गवर्नमेंट ने साढ़े तीन परसेंट स्टेक छोड़ा था, ज़्यादा नहीं। टोटल स्टेक का साढ़े तीन परसेंट जिसका वैल्यूएशन हुआ था इक्कीस हज़ार करोड़। आप समझ रहे हो सर? एलआईसी का टोटल वैल्यूएशन का साढ़े तीन परसेंट शेयर का मार्केट वैल्यू आया था आईपीओ के टाइम पे ट्वेंटी वन थाउज़ेंड करोड़। ठीक है? साढ़े तीन परसेंट स्टेक और उसका वैल्यूएशन आया था छह लाख करोड़ का। तब टोटल वैल्यूएशन एलआईसी का। मतलब इक्कीस, अगर साढ़े तीन परसेंट का वैल्यू इक्कीस हज़ार होता है तो आप हंड्रेड परसेंट का वैल्यू करके देखो, आपको पता चलेगा। तो ये है एलआईसी का स्ट्रक्चर, ठीक है? तो आई होप यू अंडरस्टैंड, थोड़ा थोड़ा समझ में आ ही रहा होगा, ठीक है? अब जैसे जैसे आप लोग स्टॉक मार्केट फाइनेंस के ऊपर अपना नॉलेज को जितना ग्रो करते जाओगे धीरे धीरे सबको ना ग्रिप आ जाएगा सर, ठीक है? कि चल क्या रहा है और हो क्या रहा है। अब मैं ना मेन लॉ में मुझे जाना है सर, मैंने बहुत सारा प्रैक्टिकल बात करते करते खो जाता हूँ, लेकिन मुझे मेन पॉइंट में आना है, बहुत जल्दी आना है। तो अब बात ऐसा है कि मैं आपको बीकाजी के बारे में जो बात कर रहा था वो क्या था सर? बीकाजी मार्केट में आ रहा है, आठ सौ इक्यासी करोड़ चाहिए उनको। कितना शेयर ये मार्केट में इशू कर रहा है? इतना two point something, two point nine crore something ऐसा है, ठीक है? ऑलरेडी देखो यहाँ पर कोटा दे देता है सर कि कौन कितना इशू मतलब सब्सक्राइब कर सकता है। The quota of retail bidders bidders subscribe by 1.62 times already हो चुका है, वेयर एज पोर्शंस ऑफ एम्प्लॉइज मतलब एम्प्लॉय को भी 93% सब्सक्राइब हुआ है टोटल। अच्छा, हाई नेट इन द, मतलब हा, मतलब क्या बोलते हैं इसको, हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल्स मतलब जो इंडिविजुअल इंसान है बट बहुत ही अल्ट्रा रिच है सर, ठीक है? तो high net individual net worth individual मतलब जो सुपर रिच लोग होते हैं, वो लोग भी 88 परसेंट बीट किया है। और institutional investor like LIC mutual fund companies ये भी दो परसेंट सब्सक्राइब कर चुका है। तो इसका मतलब मार्केट में हिट होने वाला है सर स्टॉक, ठीक है? ऑलरेडी अभी भी टाइम है, अगर लक अच्छा है, अगर ओवर सब्सक्रिप्शन है तो लक ज़रूर चाहिए होता है, मतलब आईपीओ के टाइम पे कंपनी का शेयर लेना, ठीक है? सो और कंपनी का करंट फेस वैल्यू है एक टका, फेस वैल्यू है वन रुपी। हर चीज का एक मिनिमम फेस वैल्यू लगाना पड़ता है सर, या वन हो सकता है, दस हो सकता है, पांच हो सकता है, ठीक है? सो ये रहा कंपनी के बारे में एक बेसिक आइडिया, ठीक है? अब ये बीकाजी का बात है। अब ये मैंने आपको जो चैप्टर पढ़ा रहा हूँ ये है Share Capital and Debenture. तो दैट्स वाई मैंने आपको Share Capital का एक आइडिया दिया, ठीक है, कि रियल लाइफ में ये सब सिचुएशंस कैसे होता है। अब डिबेंचर का भी एक आइडिया दे देता हूँ आपको, ठीक है? एक डिबेंचर का भी आइडिया लेके जाओ सर, ठीक है? फिर जैसे जैसे और समय होगा और केस और भी बात करेंगे सर, ठीक है? ऐसे बोलते बोलते कितना बात आ जाता है। ऐसे डिबेंचर क्या होता है? Debenture basically company loan issue करता है, ठीक है? मतलब कंपनी को लोन चाहिए और कंपनी आपको लोन इशू करता है। कंपनी बोलता है कि भाई हमें लोन दो, बदले में हम आपको इंटरेस्ट देंगे। जैसे सुभाष जी क्या बोला था, नेताजी सुभाष बोस क्या बोला था, तुम मुझे तुम मुझे क्या दो सर और मैं तुम्हें बस, ठीक है।
खून दो, हम तुम्हें आजादी देंगे।
अब कंपनी बोलता है कि तुम मुझे शेयर दो, मैं तुम्हें डिविडेंड दूंगा, ठीक है। सिमिलरली कंपनी जब डिबेंचर इशू करता है तब बोलते हैं तुम मुझे लोन दो, मैं तुम्हें इंटरेस्ट दूंगा, बस यही है, और कुछ नहीं है सर, और कोई चक्कर नहीं है इसके अंदर। तो वेरी वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट, तुम मुझे डिबेंचर दो, मैं तुम्हें इंटरेस्ट दूंगा, ठीक है। और इंटरेस्ट बैंक से ज्यादा होगा, नहीं तो आप आपका पैसा बैंक में रख के शांति का नींद सो जाओ, ठीक है। अगर बैंक से ज्यादा मिले, ठीक है, तो ही जाके आप अलग जगह में रखो। शेयर में तो आपको अच्छा मिलता है, है ना, शेयर मार्केट में थोड़ा रिस्क है, बट अगर आपका एनालिसिस सही निकले और लक भी आपका साथ दे देना, तो शेयर मार्केट आपको बहुत कुछ दे सकता है। जैसे रिसेंट ट्रेंड में एक स्टॉक है, बहुत अच्छा रिटर्न दिया है सर, अदानी विल्मर, ये सिक्स मंथ्स आसपास हुआ है सर। इसका स्टॉक का मूवमेंट रहा है सर लास्ट सिक्स मंथ्स में। सिक्स मंथ्स में छोड़ो, ये स्टार्टिंग डे में, मतलब आईपीओ जिस दिन आया था इसका मार्केट में, 220 का शेयर सेम डे पे चार सौ, साढ़े चार सौ में आसपास हिट किया था। उसके बाद एक एक शेयर आठ, साढ़े सात सौ तक गया था, साढ़े सात सौ छोड़ो, आठ सौ पंद्रह तक गया था छह महीने के अंदर। मतलब आप समझ सकते हो कि इसका रिटर्न लास्ट सिक्स मंथ्स में आ, मतलब किस लेवल का इसका रिटर्न जनरेट किया गया है सर। मतलब जिन्होंने भी इन्वेस्टमेंट किया हाई फाई रिटर्न जनरेट किया। मतलब जो मैं परसेंटेज में भी आपको मतलब क्या बताऊं, डेढ़ सौ परसेंट के आसपास हो रहा है, ठीक है। रिसेंटली एक कंपनी ऑलरेडी लिस्टेड हुआ ड्रीम फोक्स बोल के, ठीक है, ये ये एयरपोर्ट मैनेजमेंट एक कंपनी है, इसका भी शेयर वही 300 समथिंग में लिस्टेड था और अभी देखो चार सौ सैंतीस में चल रहा है, फोर थर्टी सेवन एक शेयर। मतलब ये कितना दिन, एक महीना भी नहीं हुआ, दुर्गा पूजा के टाइम पे आया था।
दुर्गा पूजा के टाइम पे आया था। थ्री ट्वेंटी का शेयर फोर थर्टी सेवन मतलब ये एक अलग ही लेवल बात है सर, ठीक है? कुछ स्टॉक है जिसका रिटर्न उतना अच्छा नहीं हुआ है। तो ये डिपेंड करता है एनालिसिस पे। ये सब मैंने भी स्टॉक मार्केट क्लास में बात किया था। आने से पहले बात किया था सर, तभी बाद में जब हुआ था, जो स्टूडेंट्स को मिला, मुझे मिला, मेरे कुछ फैमिली मेंबर्स को मिला, मुझे नहीं मिला था ड्रीम फॉक्स, ठीक है? तो ये थोड़ा लक का मैटर होता है, जिस, जिसमें मार्केट में ज़्यादा डिमांड होता है ना, उसमें थोड़ा लक फेवर करता है, ठीक है? वैसे अदानी विलमर मेरे साथ बहुत अच्छा कर रहा है सर तो आई होप यू अंडरस्टैंड कि ऐसे होता है, लेकिन हाँ अब कुछ बैड लक कंपनी भी होता है, जैसे पेटीएम रिसेंट का सबसे बड़ा बैड लक है, ठीक है? पेटीएम का शेयर जब आया था, जिन, अभी जिन लोगों के पास भी है ना सर, वो थोड़ा रो रहा है, ठीक है? आया था 2000 दो हज़ार सॉरी टू थाउज़ेंड वन हंड्रेड के अप्रॉक्स समथिंग में, और अभी पेटीएम का एक शेयर का दाम चल रहा है छह सौ, साढ़े छह सौ, सात सौ, और भी नीचे चला गया था, बट रिसेंटली थोड़ा सा अच्छा कर रहा है, ठीक है? मतलब एक एक शेयर में करीब तेरह सौ, चौदह सौ का लॉस है। तो मार्केट है, मार्केट में अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है, ठीक है? किसी दिन मार्केट बहुत, मतलब कभी-कभी मार्केट आपके साथ भी है, कभी मार्केट आपके अगेंस्ट में भी है, बट हाँ मार्केट पेशेंसफुल लोगों के लिए है। Overall at the end of the day आप क्या परफॉर्म कर रहे हो, एक पोर्टफोलियो में आपका क्या हो रहा है, ये सभी मैटर करता है सर। बट ये मैं आपको पॉजिटिव भी दिखा रहा हूँ, नेगेटिव भी दिखा रहा हूँ, ठीक है? अब आपको मैं थोड़ा सा लोन के बारे में बात करता हूँ। अब लोन क्या है, जैसे मानो एनएचएआई, एनएचएआई क्या करता है सर? सर रास्ता बनाता है, ठीक है? हमारे देश में national highway authority of India का अगर मैं बात करूँ तो देश का नेशनल हाईवे डेवलपमेंट में एक इंसान का नाम लेना पड़ेगा सर, ठीक है? पॉलिटिकल बात नहीं है सर, ये जो विजनरी थे वो थे अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है? बात पॉलिटिकल नहीं कर रहा हूँ, एक इंसान का बात कर रहा हूँ। अटल जी ने कुछ प्रोजेक्ट लिया था जिसमें जैसे आजकल राहुल गांधी प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं ना, भारत जोड़ो यात्रा, ठीक है, जो कर रहे हैं करने दो, that's a different part. But Atal Bihari Vajpayee two ninety eight में जब हमारे देश में प्राइम मिनिस्टर बना था, उस टाइम पे ज्यादा दिन रहा नहीं था, गवर्नमेंट गिर गया था, ठीक है, मतलब वो कुछ उस टाइम का पॉलिटिकल इश्यूज है। लेकिन 2000 में जब फिर से अटल जी ने प्राइम मिनिस्टर का सीट लिया, तब अटल जी ने एक डिसीजन लिया था कि पूरा देश को अगर डेवलप करना है तो नेशनल हाईवे डेवलप करना है, क्योंकि अगर हाईवे डेवलप नहीं होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं होगा, तो देश का जो चक्का है वो कभी आगे नहीं बढ़ेगा। लेकिन क्वेश्चन इज दैट हाईवे तो बनाना है, लेकिन हाईवे बनाने के लिए पैसा चाहिए। अब सरकार टैक्स कलेक्ट करता है, उसी से स्टार्ट करेगा, लेकिन वो इनफ नहीं है सर, क्योंकि टैक्स का पैसा कहाँ कहाँ जाता है आप लोग टैक्स क्लास में देखते हो, ठीक है, उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बचता बहुत ही कम है। तो ये फाइनेंशियल एरिया में गवर्नमेंट का एक तोड़ है, जिसमें धीरे धीरे गवर्नमेंट क्या डिसीजन लिया कि ये काम करते हैं कि हम रोड बनाते हैं, रोड बनाने के टाइम पे गवर्नमेंट पब्लिक को बोलते हैं कि हमें लोन दे।
जिस लोन को डिबेंचर का नाम दिया गया सर। डिबेंचर मतलब अनसिक्योर्ड लोन, ठीक है। अनसिक्योर्ड मतलब आपको बदले में कोई आ, मतलब सिक्योरिटी नहीं मिलेगा। मतलब अगर बाई चांस कंपनी आपको लोन रिपे नहीं कर पाया तो बदले में आपको आ, ऐसा नहीं कि कोई एसेट आपके नाम पे कर दिया, ऐसा नहीं है। अनसिक्योर्ड होता है नॉर्मली, ठीक है। बट एक बात ध्यान से सुनना, अनसिक्योर्ड सुन के ना डरने का बात नहीं। अगर ये गवर्नमेंट कंपनी है तो आप लिख के रख लो कि ये फेलियर नहीं होता है, ठीक है। अगर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन आपसे लोन लेता है तो ये फेलियर कतई नहीं होता, ठीक है, होगा ही नहीं। और जो बोल रहे हैं वो तो आपको देगा ही देगा, ठीक है। जैसे देखो ये
এখন ল আছে এরকম যে গভর্নমেন্ট হলে করবে না।
नहीं, लॉ नहीं है सर, सब सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क है। बट गवर्नमेंट के केस में गवर्नमेंट देखो सर, गवर्नमेंट ही अगर फेलियर हो जाए तो फिर देश किस चीज का। और इंडिया जैसे कंट्री में जैसे बैंक में पैसा रखते हो, कभी ऐसा फील होता है कि बैंक पैसा चोरी कर लेगा?
না সেটা না, সাপোজ মানে যে গভর্নমেন্ট ট্যাক্স নিয়ে একটা জিনিস করতে পারছে না, সে লোন লোন নিয়ে জিনিসটা করছে, তো লোনটাও আবার রিপে করতে তখন তো মানে প্রবলেমে পড়তে পারে, তার সঙ্গে আবার ইন্টারেস্টও রিপে করতে হবে।
हाँ हाँ, अरे उसका लॉ तो है रे बाबा, तभी तो Company law में मैं आपको ये सब पढ़ाने के लिए बात कर रहा हूँ। अगर कंपनी जानबूझ के रिपे नहीं करेगा तो वो तो गलत बात है, ठीक है। गवर्नमेंट तभी फेलियरिटी हो सकता है जब मानो कि वो डिफरेंट सिचुएशंस लाइक महामारी या फिर वार, स्पेशली वार सिचुएशंस, वो गवर्नमेंट के लिए थोड़ा देरी प्रॉब्लमेटिक होता है, लेकिन वो थोड़ा डिले हो सकता है, ठीक है। रूल है, ठीक है। गवर्नमेंट अगर आपसे लोन लेता है तो गवर्नमेंट का लोन सिक्योर होता है, फुल्ली सिक्योर होता है, ठीक है। रेटिंग में बहुत हाई होता है, बहुत हाई फाई रेटिंग होता है इसका, फेलियर नहीं होगा। जैसे बैंक में पैसा रखना सेफ है, सिमिलरली प्राइवेट कंपनी के केस में अगर कंपनी बंद हो जाए तो आपका पैसा डूब सकता है, लेकिन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के केस में फेलियरिटी का चांसेस कम, बहुत ही कम है, मतलब ना के बराबर, ठीक है। दिस रिगार्डिंग रूल्स ऑब्वियसली है। अब ये रिसेंटली एनएचआई का एक बॉन्ड आया सर, और वो भी एनसीडी। एनसीडी मतलब नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर, ठीक है। नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर मतलब इसको आप शेयर में कन्वर्ट नहीं कर सकते। कभी कभी क्या होता है, कुछ बॉन्ड ऐसा भी होता है, कुछ डिबेंचर ऐसा भी होता है जिसको बाद में शेयर में कन्वर्जन करने का मौका मिलता है, ठीक है, कि भाई अगर किसी के पास सौ डिबेंचर था तो बदले में उसको पचास शेयर दे दिया जाए, ठीक है। But this is a NCD जिसमें आपको 8.05 यील्ड का वादा किया जा रहा है। यील्ड मतलब ये शेयर, ये जो बॉन्ड है, ये मार्केट से आपके मतलब आप इसमें अगर इन्वेस्ट करोगे तो आपको मैच्योरिटी में करीब साढ़े आठ परसेंट के आसपास आपको यील्डिंग देगा। साथ में आपका जो इंटरेस्ट है वो भी आपको मिलेगा, ठीक है। मतलब इंटरेस्ट और यील्डिंग का जो ओवरऑल अभी ये यील्ड क्या है, ये कॉस्टिंग का मैटर है सर।
आप लोग जब फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ोगे या एफएम का क्लास करोगे, मैं आपको एक टॉपिक कराता हूँ वहाँ पर कॉस्ट ऑफ़ कैपिटल बोल के, ठीक है? अब कॉस्ट ऑफ़ कैपिटल में एक्चुअली ये सब कैलकुलेशन सिखाया जाता है sir Y T M yield to maturity क्या होता है। अब मैं इस मैटर में अभी बात नहीं कर पाऊँगा, या फिर जो लोग स्टॉक मार्केट में फंडामेंटल एनालिसिस पढ़ता है, मुझे उसमें भी बोलने का मौका मिलता है, ठीक है? मतलब basically this is financial concept मैं यहाँ पर बात नहीं कर पाऊँगा फाइनेंस क्लास में बात करूँगा, ये एक अलग टॉपिक है, ठीक है? लेकिन आप क्या होता है देखो, जैसे ये 25 साल का है तो total size of the issue is डेढ़ हज़ार करोड़ मतलब एनएचएआई को डेढ़ हज़ार करोड़ चाहिए। अब ये 1500 करोड़ कंपनी एनएचएआई बोल रहा है कि हम लोन लेते हैं, और ये कौन है? एक इन, मतलब इन्वेस्टमेंट फंड बनाते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रस्ट एनएचएआई इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रस्ट ये एक म्यूचुअल फंड की तरह है। अब ये अपना पैसा रोड बनाने में हेल्प बनाएगा, फिर वहाँ से वो टोल टैक्स लगा के पैसा बनाएगा, ठीक है? रोड बनाने के बाद टोल टैक्स लिया जाता है, उससे रोड को एक अर्निंग होता है और उसी में से इंटरेस्ट भी दिया जाता है, ठीक है? अब ये सात नवंबर तक चलेगा, ठीक है? उसके जिसको लेना है तो कम से कम कितना इन्वेस्ट करना पड़ता है देखो, ये थोड़ा सा क्या है, डिबेंचर है, इसमें आपको शेयर जैसा रिटर्न नहीं मिलेगा, इसलिए रिस्क भी बहुत कम है। शेयर में आपको डेढ़ सौ परसेंट, दो सौ परसेंट, चार सौ परसेंट, हज़ार परसेंट रिटर्न भी मिल जाता है, ठीक है? पचास परसेंट रिटर्न, बीस परसेंट रिटर्न, पच्चीस परसेंट रिटर्न शेयर में एक्सपेक्ट कर सकते हो, बट शेयर में लॉस का भी एक्सपेक्टेशन होता है, बट यहाँ पर आपका लॉस का एक्सपेक्टेशन नहीं है, लेकिन आपको रिटर्न बहुत ही रीजनेबल और मिनिमम मिलेगा, maybe little bit more than bank, थोड़ा बहुत, ठीक है, लेकिन सेफ़ जोन है, ठीक है। तो वन थाउज़ेंड एक एक फेस वैल्यू है हज़ार करके, और 25 साल बाद ये आपको रिडेम्पशन करने का मौका मिलेगा। क्या बीच में हो सकता है? हाँ, ट्रांसफरेबल भी है, मतलब अगर आप चाहो तो किसी और को ट्रांसफ़र भी कर सकते हो, ठीक है। इसको बोलता है S T R P P, ठीक है, separately transferable and redeemable principal parts, ठीक है। और ये देखो सर, यहाँ पर सारा चीज बोला हुआ है, थर्टींथ ईयर में, एटीन्थ ईयर में, ट्वेंटी फिफ्थ ईयर में आपको निकालने का मौका दिया जाएगा, ठीक है। मतलब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए और सेफ इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत बड़ा जगह है सर, ठीक है। मतलब जो लोग अपना फाइनेंशियल एरिया डेवलप करना चाहता है, मतलब अपना फाइनेंशियल फ्यूचर को डेवलप करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट एरिया को ठीक करना चाहता है, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप कंपनी को सोचो कि कंपनी क्यों मार्केट से पैसा रेज करता है, तो डेढ़ हजार करोड़ चाहिए उनको, और इसमें कूपन रेट है सेवन पॉइंट नाइन जीरो, ऊपर से ये मार्केट में ट्रेडेबल भी है, मतलब क्योंकि और भी लोग मार्केट में ट्रेड करके इस शेयर को, इस बॉन्ड को, डिबेंचर को बाई कर सकता है, ठीक है। जैसे आपको मैं दिखाता हूँ sir, it's a big world sir, मतलब प्रैक्टिकल बात करने बैठ जाओ ना, सारा दिन क्या दस दिन में भी खत्म नहीं होता, तो शायद बोलते बोलते मेरा गला सूख जाए, आप लोगों का दिमाग खराब हो जाए, बट ये वर्ल्ड खत्म नहीं होगा। मतलब फाइनेंशियल वर्ल्ड में क्या क्या नहीं होता है। ये देखो सर, देख रहे हैं सर? नेशनल हाईवे एनएचएआई का ही आपको दिखेगा, national highway authority of India. ये एनएचआईटी, एनएचआईटी क्या है? एनएचआईटी इसका full form national highway infra, infra trust. ये जो मैं बोल रहा हूँ एक्चुअली इंफ्रा ट्रस्ट ही है, ठीक है। ये देखो सर, इसका शेयर मार्केट में ट्रेडेबल है, ठीक है। ओपन हुआ था 309 में, रिसेंटली लो में चला इतना क्लोज, लास्ट में इतना क्लोज हुआ है, मतलब मार्केट में ये ट्रेड होके थोड़ा सा भी लोअर जा रहा है, ठीक है। मतलब क्या ये अच्छा टाइम है खरीदने का? That's a different story. But आप देख सकते हो क्रेडिट रेटिंग है, कितना इसमें, कितना शेयर इसमें वॉल्यूम है वो भी दिखा रहा है। रेगुलर टाइप है, मतलब टैक्स फ्री नहीं है, लेकिन कुछ ऐसा भी आपको मिलेगा जो टैक्स फ्री है, ठीक है। तो ये एक एरिया है सर, ठीक है, जो ट्रेड भी होता है। अब इसके लिए जो लोग म्यूचुअल फंड का क्लास करते हैं उनको ये सब मुझे मौका मिलता है कि आप कैसे ये सब चीजों को समझ सकते हो। जो म्यूचुअल फंड कंपनीज होता है ना, वो आपका पैसा हमारा पैसा लेके अल्टीमेटली शेयर डिबेंचर में डिस्ट्रीब्यूट कर देता है, ठीक है, और फिर खुद कमीशन खाता है और आपको एक रिटर्न देने का बात करता है, ठीक है। तो कुछ फेलियर भी होता है, मैक्सिमम सक्सेसफुल भी होता है, बट अगर आपको बैंक से ज्यादा रिटर्न कमाना है तो you have to understand mutual fund, you have to understand shares, you have to understand bond. ये, ये पर्सनल इन्वेस्टमेंट का बात कर रहा हूँ, पर्सनल फाइनेंस का बात कर रहा हूँ, ठीक है। बट अगर आप कंपनी के एंगल से सोचो तो क्या हुआ, कंपनी को चाहिए पैसा और वो पैसे के नाम पे आपसे Share Capital भी ले सकता है, Debenture भी ले सकता है। ये रहा प्रैक्टिकल एक एरिया। अब इसको अगर मैं लीगली कैसे होता है इसके बारे में बात करूं, सेक्शन 43 से लेके 72 के अंदर क्या बोला है इसके बारे में बात करूं, तो मुझे आपको लॉ पढ़ाना होगा, ठीक है। चलो लॉ पढ़ते हैं। अब इतना देर से मैं आपको जो बात कर रहा था वो क्या बात कर रहा था सर? फाइनेंस का बात कर रहा था। फाइनेंस क्या होता है? आप लोगों को एक सब्जेक्ट पढ़ना पड़ता है, C S, C S, C M A सभी को पढ़ना पड़ता है, एमबीए फाइनेंस को भी पढ़ना पड़ता है, सब्जेक्ट का नाम है फाइनेंस। कोई मुझे बता सकते हो फाइनेंस शब्द का मतलब क्या है? हाँ बोलो सर, फाइनेंस इसका मतलब क्या है? फाइनेंस वर्ड बहुत सुनते हैं सर हम लोग, फाइनेंस, फाइनेंस, एमबीए फाइनेंस। हाँ किसी को पूछो जो आप, हाँ नहीं सर, इकोनॉमिक्स का मतलब होता है अर्थनीति।
অর্থনীতি।
अरे आप, आप, आप बंगाली बोल रहे हो या फिर आप जस्ट उसका हिंदी या बंगाली बोल रहे हो, नॉट दैट सर, इसका मतलब बताना होगा। What is the meaning of finance? क्या होता है फाइनेंस? ट्राई करो सर। हम्म, बहुत सारे, हाँ बोलो सर, वैसे बोलो, अच्छा जा रहे हो, बोलो।
पैसा मतलब फाइनेंस से उसको किसी भी चीज के लिए जो पैसा चाहिए तो फाइनेंशियली स्ट्रांग जो बोलते हैं।
अरे सर बहुत अच्छा जा रहे हो सर, बहुत अच्छा। इसको अगर मैं थोड़ा सिंप्लीफाइड या एक लाइन में बोलने का कोशिश करूँ तो फाइनेंस का मतलब
মানে ফাইন্যান্সিয়াল কন্ডিশন কীরকম আছে সেটা।
नहीं, कंडीशन कैसा है नहीं, फाइनेंस का मतलब होता है जुगाड़ लगाना, सिंपल, ठीक है।
हाँ।
अगर <laughs> ठीक है सर, ऐसा इन सिंपल अगर मैं थोड़ा लैंग्वेज वाइज बात करूँ तो ऐसा प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड, प्रोक्योरमेंट मीन्स जुगाड़, ठीक है। अब क्या है ना, इंग्लिश बोलने से थोड़ा सा मतलब एरिस्टोक्रेट साउंड होता है, बट अगर देसी लैंग्वेज समझ, समझने का कोशिश करोगे ना, अपना अपना जो देसी लैंग्वेज है, अब मुझे दो देसी लैंग्वेज आता है सर, एक ही, एक बंगाली आता है, एक हिंदी आता है, ठीक है। बंगाली में भी हम लोग बोलते हैं जुगाड़, हिंदी में बोलते हैं जुगाड़, ठीक है। तो इन सिंपल ये जुगाड़ है, हमें पैसा चाहिए, जुगाड़ लगाओ बस, ठीक है। अब, अब जितना एरिस्टोक्रेट करने चाहो करते रहो, उसमें कोई कि-, आपको रोकने वाला नहीं है, बट मतलब सिंपल ही होता है, ठीक है। अब इसमें आप इंग्लिश बोल दो, फ्रेंच बोल दो या कोई और लैंग्वेज यूज कर लो, मतलब नहीं बदल जाता सर, ठीक है। तो finance the life blood of running, running the affairs of a company can be raised by issuing shares and debenture, मतलब इंटर एलिया मतलब कनेक्टेड पॉइंट्स में, ठीक है। In fact shares and debentures are financial instruments which help in arra-, arranging funds for the company. अब देखो, अब जो बात मैंने सिंपल दो लाइन में बोला, एक लाइन में, तीन शब्द में, प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड, वही है arranging funds for the company under the Companies Act 2013। They are jointly referred to as securities, इसी को सिक्योरिटी बोलते हैं। अब इस पूरा सिक्योरिटी मार्केट को चलाने के लिए एक, एक संस्था है जिसका नाम है सेबी। अब मैं, मेरे पास जो लोग स्टॉक मार्केट का क्लास करते हैं उनको मैं क्या पढ़ाता हूँ बोलो तो, उनको एक्चुअली मैं सिक्योरिटी मार्केट का ही पढ़ाई, पढ़ाई कराता हूँ। जो लोग एनएसई के लिए पढ़ते हैं मेरे पास, ठीक है, आप लोगों में से कोई कोई है जो ऑलरेडी साइड बाय साइड ये भी पढ़ रहा है, एक्स्ट्रा एक, अ, एडिशंस, अपना थोड़ा वैल्यूएशन बढ़ाना, नॉलेज को एनहांस करना, जॉब में फिर हेल्प करना, ठीक है। टॉपिक का नाम है सर NISM, या फिर जो मैं आपको एनएसई दिखाया, ठीक है, ये जो एनएसई इसका कोर्स होता है, ठीक है, सरकारी है sir, NISM, National Institute of Security Market. ये क्या है देखो, टॉपिक का नाम क्या है सर, मतलब ये इंस्टीट्यूट का नाम क्या है, National Institute of Security Market. अब ये सिक्योरिटी मार्केट क्यों? बिकॉज सेबी ये जो पूरा इन्वेस्टमेंट का जो पूरा खेला चलाता है फाइनेंस का, ठीक है, इसको खेलने के लिए सेबी को मार्केट में अलग-अलग लोग बनाना पड़ता है। Chartered accountant, cost accountant, company secretary तो है ही टॉप लेवल मैनेजमेंट में, लेकिन मीडियम कैटेगरीज में, रिसर्च कैटेगरीज में, ठीक है, लोअर लेवल कैटेगरीज में सर्टिफाइड पर्सन होना चाहिए जिनको नॉलेज होना चाहिए मार्केट के बारे में, ठीक है। अब ये मार्केट में अब देखो सेबी कितना कोर्स चलाता है, देखो सिक्योरिटी मार्केट में देख सकते हो NISM सर्टिफिकेशन एग्जामिनेशन, ठीक है, इसमें 30 कोर्सेस है सर, अभी, अभी तक 30 कोर्सेस है, ठीक है। इसमें से टॉप 3-4 कोर्सेस इंपॉर्टेंट है, सारा इंपॉर्टेंट है जिस जो अपने जिस चीज में लाइन बनाना चाहता है, बट जैसे कि mutual fund, share market, equity derivative, research analyst, ठीक है, different kind of, that's a different story, but बहुत लोग करते हैं सर, ठीक है।
अब सवाल ये उठता है सर ये क्यों मैंने बोला आपको, बिकॉज ये जो सिक्योरिटीज है इसको समझाने के लिए कि सिक्योरिटीज इतना बड़ा चीज है कि इसको मैनेज करने के लिए गवर्नमेंट लेवल में अलग से कोर्स बनाना पड़ता है। जो लोग स्टॉक ब्रोकिंग फर्म में काम करते हैं, जो लोग बैंक में म्यूचुअल फंड कंपनीज में काम करते हैं, उनको ये सेबी का कोर्स करके जाना पड़ता है, तभी जाके वो ये कोर्स में ज्वाइन कर सकता है। इवन अगर किसी को सीए करने के बाद भी या CMA करने के बाद भी अगर किसी को ऐसा लगता है कि नहीं मुझे ब्रोकिंग फर्म ओपन करना है, करता है सर, जैसे मोतीलाल ओसवाल, ऐसे राकेश झुंझुनवाला, ठीक है, जैसे Ramdev Agarwal, they all are chartered accountant, है ना, मतलब हाई हाई फाई लोग हैं सर, ठीक है। अब ये लोग भी बाद में ब्रोकिंग फर्म ओपन किया तो उन्हें भी सेबी के लाइसेंस लेने के लिए करना पड़ा था, उस टाइम पे ये सब आया नहीं था, बट मैं आपको एक जस्ट एग्जांपल के लिए बोल रहा हूँ कि जरूरी चीजें हैं, ठीक है, नॉलेज एनहांस भी होता है और एक लाइसेंसिंग कॉन्सेप्ट भी है सर, ठीक है। Okay, that's a different story. Share represent ownership interest in a company. Share क्या होता है? शेयर होता है सर कंपनी के अंदर ओनरशिप इंटरेस्ट लाना, कि हमें, जैसे मैं बीकाजी के बात कर रहा था कि आप बीकाजी का शेयर क्यों लेना चाहते हैं? क्योंकि आपको बीकाजी के कंपनी में इंटरेस्ट है, ओनरशिप लेने का इच्छा है, क्योंकि आपको लगता है कि बीकाजी का शेयर में मार्केट में ग्रोथ होगा तो हम बीकाजी का थोड़ा स्क्रिप्ट लेना चाहते हैं, ठीक है। सो विथ एंटरप्रेन्योरियल रिस्क, और अगर जब आप किसी बिजनेस का शेयर लेते हो तो बेसिकली आप एक एंटरप्रेन्योर की तरह रिस्क लेते हो। And reward, whereas debenture depicts lenders. अच्छा, शेयर में ओनरशिप रिस्क होता है और डिबेंचर में लेंडर्स रिस्क होता है। जब आप किसी को उधार देते हो तो उसमें आपको जो डर लगता है, ठीक है। शेयर, शेयर में इन्वेस्ट करना मतलब इट्स लाइक एंटरप्रेन्योर की तरह सोचना कि भाई जैसे आप अगर अपने बिजनेस में पैसा लगाया और अगर आपका पैसा या तो डूब जाएगा या तो बन जाएगा, तो वो होता है शेयर में इन्वेस्ट करने का माइंड सेटअप। और जब आप कंपनी को डिबेंचर देते हो तो आप किसी को लोन देते हो, तो इसमें आपका माइंड बैंक की तरह होता है। जैसे बैंक जब किसी को लोन देता है तो बैंक को चिंता होता है ना कि क्या पता मेरा लोन का इंटरेस्ट टाइम पे मिलेगा कि बैड डेब्ट हो जाएगा, ठीक है। So where is debenture depicts the lenders interest in the company with limited risk and return. उसमें रिस्क कम, रिटर्न भी लिमिटेड, लेकिन शेयर में रिस्क हाई है, रिटर्न भी हाई हो सकता है। और रिटर्न रिस्क हाई है मतलब क्या, पैसा डूब भी सकता है। जैसे बिजनेस में पैसा लगाने से आपको इच्छा हुआ कि मैं एक दुकान खोलना चाहता, बट आप दुकान खोले पर चला नहीं, ठीक है, ये भी शेयर इन्वेस्टमेंट ही है सर। बात को समझो सर, ठीक है, कॉन्सेप्ट को समझो, ठीक है। शेयर मार्केट, शेयर मार्केट लोग चिल्ला चिल्ला के पागल हो गया, लेकिन शेयर मार्केट का बेसिक चीज ही नहीं समझता है कि शेयर मार्केट है क्या। बीकाजी के शेयर में इन्वेस्ट करने का मतलब है कि आप बीकाजी के बिजनेस को अपना बिजनेस समझ रहे हो। बीकाजी के बिजनेस को अपना बिजनेस समझ के इन्वेस्ट करना है, नहीं तो इन्वेस्ट मत करो। अगर आपको बीकाजी के बिजनेस का आइडिया नहीं है, इसके लिए हम लोग एक कोर्स करते हैं fundamental analysis. So if you don't understand the fundamentals of Bikaji, so why should you invest? नहीं करो, मत करो। लेकिन अगर इन्वेस्ट करना है जान के करो, समझ के करो।
फालतू में लोगों की बातों पे आके पैसा इन्वेस्ट करना है, फिर पैसा लॉस करके फिर मार्केट को जुआ, ये वो। यस, जिंदगी जुआ है सर, लेकिन ये कैलकुलेटिव रिस्क है, ये कैलकुलेटिव रिस्क है। कल दुकान खोलोगे नहीं चला तो भी वो भी जुआ है, ठीक है। कल अब कल कस्टमर आया नहीं आया वो भी जुआ है, ठीक है। जुआ का मतलब ऐसा नहीं कि लॉटरी का टिकट खरीद रहे हो आप, ठीक है, इट्स नॉट लाइक दैट। अच्छा, तो sometimes after the issue of a capital a company may either alter or reduce the share capital. अच्छा, कंपनी मार्केट में Share Capital इशू करने के बाद अपना कैपिटल स्ट्रक्चर को चेंज कर सकता है, ठीक है, रिड्यूस कर सकता है, एनहांस कर सकता है, डिपेंडिंग ऑन दी सिचुएशन, जिसको एक्सीजेंसीज बोलते हैं। अर्जेंसी पे क्या करना है क्या नहीं करना, मतलब मार्केट में कैपिटल और चाहिए कि बाईबैक कर लेते हैं। बाईबैक क्या होता है सर? कंपनी मार्केट से शेयर को विड्रॉल कर लेते हैं, जो लोग ऑलरेडी शेयर होल्ड करता है उनको ज्यादा पैसा देके शेयर ले लेते हैं। क्यों? कंपनी लगता है कि नहीं इतना शेयर मार्केट में जरूरी नहीं है अभी, तो वो भी कंपनी कर सकता है। ये सारा प्रोसेस Company law के अंदर आपको धीरे धीरे समझने को मिलेगा। तो both the shares and debentures are presented in the balance sheet on the liability side of the issuer company. ये जो शेयर एंड डिबेंचर है इसका डिटेल्स आपको कहाँ मिलेगा? जो कंपनी शेयर इशू करता है, डिबेंचर इशू करता है, उनके लायबिलिटी साइड में आपको देखने को मिलता है। क्यों? क्यों सर लायबिलिटी साइड में क्यों? अब देखो अकाउंटेंसी आ गया, कौन मुझे बताएगा कि लायबिलिटी साइड में क्यों दिखाई देता है? अरे कोई तो बताओ सर, शेयर डिबेंचर का डिटेल्स लायबिलिटी साइड में क्यों दिखाया जाएगा?
डिबेंचर लोन তাই।
चलो डिबेंचर तो लोन है, शेयर शेयर तो लोन नहीं है, कैपिटल है सर, है ना।
कैपिटल है। कैपिटल।
और कैपिटल भी तो बिजनेस के लिए क्या है, सब सेपरेट लीगल एंटिटी है ना, आप अलग आपका बिजनेस अलग। तो ये बिजनेस क्या बोलते हैं अपने ओनर को कि भाई ये मेरा लाइबिलिटी है कि आपको रिटर्न करना, तो ये बिजनेस का इसीलिए लाइबिलिटी साइड में शो किया जाता है सर, कॉमन सेंस में, ठीक है। बाकी इसके ऊपर लॉ है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, वो सब फॉलो करना पड़ता है। तो जस्ट आपको मैं यही दिखाना चाहूंगा, ये देखो कंपनी का, ये रिलायंस का बैलेंस शीट देखो सर। अब रिलायंस के ये कंपनी बैलेंस शीट है तो ये वर्टिकल फॉर्मेट में होता है, शेड्यूल थ्री बोलते हैं इसको, ठीक है। इसमें आप देखो ऊपर में आपको करंट एसेट्स का डिटेल्स दिख रहा है, है ना, और देखो नीचे करंट लायबिलिटी का डिटेल्स दिख रहा है, non current liability, total liability, और टोटल लायबिलिटी के साथ टोटल इक्विटी भी है। ये देखो सर, इक्विटी के अंदर आपको देखो कंपनी के पास क्या स्टॉक का डिटेल्स है, कितना पेड अप कैपिटल है, रिजर्व सरप्लस में कितना है, ठीक है, ये भी इसका हिसाब भी यहाँ पर दिखेगा, ठीक है। और अगर आप लायबिलिटी देखोगे, ठीक है, तो लायबिलिटी के अंदर करंट लायबिलिटी में मार्केट में कंपनी का कितना लोन वगैरह है, लॉन्ग टर्म डेब्ट, मतलब कंपनी ने मार्केट से लोन लेके रखा है, ये किसका है, रिलायंस का, ठीक है। तो ये देखो डिटेल्स है कि कितना लॉन्ग टर्म डेब्ट है, कितना शॉर्ट टर्म डेब्ट है, सारा डिटेल्स नजर आता है। तो इसी तरह से Share Capital एंड डिबेंचर का जो हिसाब है वो अकाउंट्स में, बैलेंस शीट में, लायबिलिटी साइड में इश्यूअर कंपनी का दिखता है, ठीक है। चलो सर।
अब legal provision relating to these instruments are covered under chapter 4। अब इसके लिए जो लीगल प्रोविजंस है ये कंपनीज एक्ट 2013 के अंदर चैप्टर 4 के अंदर, मतलब कंपनीज एक्ट का जो चैप्टर है, ठीक है, ओरिजिनल जो कंपनीज एक्ट है उसका जो चैप्टर है, मतलब आप लोगों का सिलेबस का चैप्टर नहीं सर, ठीक है। इसके लिए आप कहाँ जाना चाहिए, आपका अगर ओरिजिनल कंपनीज लॉ का जो ड्राफ्ट है वो अगर निकालना है तो आप एमसीए के साइड में जाओ, ठीक है, एमसीए के साइड में जाके आप यहाँ पर एक्ट्स एंड रूल्स में जाओ, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में यहाँ पर जाके आप कंपनीज एक्ट का पीडीएफ देखो 2013 और इससे पहले जो कंपनीज एक्ट था दैट इज 1956, इसका ओरिजिनल कॉपी आपको मिल जाएगा, ओरिजिनल ड्राफ्ट आपको मिल जाएगा। 1.9 एमबी में है, आप इसको डाउनलोड करके भी देख सकते हो। और इंस्टीट्यूट का जो किताबें होते हैं लाइक सीए का, CS का, CMA का, यहीं से बनाया जाता है सर, ठीक है, समझ में आ रहा है ना सर। इंस्टीट्यूट जो आपको अमेंडमेंट बताते हैं वो भी यहीं से बताते हैं, ठीक है। सब कुछ पहले यहाँ पर ठीक होता है, उसके बाद इंस्टीट्यूट अपने हिसाब से अपडेट करता है कि किस बार एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, नहीं पूछा जाएगा। करेंटली जो भी आप पढ़ रहे हो सारा अपडेटेड कॉन्सेप्ट है, और जरूरत के हिसाब से अगर कुछ बाद में अमेंडमेंट आएगा तो वो बोल दिया जाएगा, ठीक है। अच्छा, जैसे legal provisions relating to these instruments are covered under chapter 4 of the Companies Act 2013, comprising section 43 से लेके 72 and the company share capital and debenture rules 2014, ठीक है, as amended from time to time along with the endorsement in the company formation documents or approved by the suitable company forum wherever necessary, ठीक है। अब यहाँ पर सब बातें लिखना पड़ता है। अब देखो, अब डेफिनेशंस, अब देखो सब लॉ का बात करेंगे। इतना देर से इतना प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल चिल्लाया, अब और प्रैक्टिकल कम और लॉ का बात ज्यादा होगा। Share capital types section 43 में बोला गया है। Definition of shares and stock क्या है definition, section 2 subsection 84 define share as a share in the share capital of a company and include stock. Section 2 subsection 84 में शेयर को शेयर बोला गया और share capital of a company और उसमें स्टॉक को भी, जैसे हम लोग स्टॉक मार्केट भी बोलते हैं, शेयर मार्केट भी बोलते हैं। अब आपके मन में चल रहा है सर शेयर और स्टॉक में क्या फर्क होता है, है ना, मन में सवाल आ गया। ये देखो, the definition of share states that the term share include stock, ठीक है, शेयर का मतलब स्टॉक भी होता है, लेकिन क्यों, या तो शेयर बोल लेते या तो स्टॉक बोल लेते। सर इसमें थोड़ा सा फर्क है। If a company undertakes to aggregate the fully paid up shares of various members as per their request and merge those shares into one fund, मतलब अगर किसी कंपनी का जो टोटल शेयर्स हैं, ठीक है, सारा मेंबर ने फुल्ली पेड कर दिया, ठीक है, और उसको एक मार्च, मतलब सारा मेंबर का शेयर को मार्ज करके एक फंड बना दिया गया, तो उस फंड को स्टॉक कहते हैं सर। बस यही है। In simple word we can say that stock is a collection of bundled of fully paid up shares.
जिस मार्केट में कोई बाकी नहीं है, जितना नंबर ऑफ शेयर होल्डर था सबका जितना शेयर होल्डिंग होना चाहिए था नंबर ऑफ शेयर के हिसाब से सारा पेड अप हो चुका है, तभी हम उसे स्टॉक कहते हैं लीगल। ठीक है, याद रहेगा sir. And that is why market में दोनों वर्ड चलता है sir, share market, stock market. Yes और नो? अरे बोलो सर।
শেয়ার মানে পার্টলি পেড আপ, তাই তো?
शेयर माने सिंगल, सिंगल इंडिविजुअल जो स्क्रिप होता है उसको शेयर बोलते हैं, या फिर आप बोल सकते हो जो पार्टली है। लेकिन अगर वो फुल्ली पेड हो गया और फिर उसके ऊपर बेस करके एक फंड क्रिएट बनाने गया मार्च करके, तो उसको स्टॉक हो जाएगा।
स्टॉक হয়ে যাবে।
The share capital of a company is divided into small units having a certain face value. एक फेस वैल्यू होता है जिसको शेयर बोलते हैं। हर शेयर का एक फेस वैल्यू होता है। जैसे बीकाजी का एक शेयर का फेस वैल्यू है वन रुपी। सर अगर मैं वन के जगह पांच रखा तो हाँ चलेगा, दस रखा तो चलेगा। स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है वन, फाइव, टू, टेन, ये सब स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है। ठीक है सर। सौ नहीं सर, शेयर का वैल्यू फेस वैल्यू तो सौ नहीं होता है sir. Face value one, five, ten, two इसी तरह का। ठीक है, करंट जो सिचुएशन है, प्रैक्टिस है ये कि भाई मेरा शेयर का कम से कम दाम एक टका होगा, मेरा शेयर का कम से कम दाम पांच टका होगा। हर चीज का एक कीमत होता है ना सर, फेस वैल्यू। लेकिन मार्केट में बिजनेस करके उसका वैल्यू बढ़ गया है तो उसका मार्केट में शेयर बड़ा दाम पे बिकता है। ठीक है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, हाँ चीज दिखाऊं सर, लोगों का दिमाग खराब। आईटीसी सर, आईटीसी का मार्केट प्राइस कितना चल रहा है एक शेयर का? 353। ठीक है, आईटीसी का एक शेयर का करंट मार्केट प्राइस चल रहा है। अगर मैं इसका फेस वैल्यू दिखाऊं आपको, देखो कितना चल रहा है फेस वैल्यू, वन रुपी। ठीक है, मिनिमम मेंशन करना पड़ता है, ये वन के जगह टेन भी हो सकता है। और बुक वैल्यू पर शेयर बता रहे हैं फोर्टी नाइन, मतलब अगर अकाउंट्स के हिसाब से देखा जाए तो एक शेयर का दाम पचास टका हार्डली होना चाहिए। लेकिन मार्केट में इसका इतना डिमांड है, और डिमांड और प्रीमियम बिजनेस वैल्यूएशन सब कुछ मिला जुला के करंटली इसका वैल्यूएशन थ्री फिफ्टी थ्री चला जाएगा सर। ठीक है, इसको इंट्रिंसिक वैल्यू के ऊपर बेस करके डिसाइड किया जाता है। यही सब तो स्टॉक मार्केट क्लास में सिखाया जाता है सर कि शेयर का दाम ज्यादा चल रहा है कि कम चल रहा है। सीए फाइनल में भी इसके बारे में पढ़ना पड़ता है, फाइनल लेवल में इसका काफी डिस्कशन है, स्पेशली सीए CMA फाइनल में। बट स्टॉक मार्केट में स्पेशल वे में ये सब चीजें डिस्कस करने का काफी मौका मिलता है सर फंडामेंटल एनालिसिस के अंदर। अच्छा।
चलो। तो Sun Breakers Limited has authorised share capital of 50 lakh. मैं आपको बोला था ना, ऑथराइज कैपिटल क्या होता है? मतलब आप जितना पैसा लेके मार्केट में आते हो, ठीक है, वो आपका वैल्यूएशन। अब उसके ऊपर बेस करके आप अपना Share Capital का अथॉरिटी बनाते हो। से फॉर एग्जांपल, मानो कि किसी ने स्टार्ट किया अपना बिजनेस पाँच करोड़ में, एक एग्जांपल ले रहा हूँ। अब अगर पाँच करोड़ में आप अपना बिजनेस स्टार्ट करोगे और आज मैं आपको पूछता हूँ कि भाई आपका बिजनेस का वैल्यू क्या है, आप क्या जवाब दोगे सर? बोलो। आज आप पाँच करोड़ से बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो और अगर कोई आपको पूछता है कि भाई तेरे बिजनेस का वैल्यूएशन क्या है या फिर मैं तेरा बिजनेस खरीदना चाहता हूँ, तो तुम मुझसे कितना चार्ज करोगे कम से कम? हेलो, क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? टेल मी सर। पाँच करोड़ कैपिटल लगा के बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, पूंजी जुगाड़ किया, फाइनेंस लिया, लोन लिया, पापा से लिया, माँ से लिया, जिससे मर्जी लिया, दोस्तों से लिया, स्टार्ट किया पाँच करोड़। क्या वैल्यूएशन है बिजनेस का सर? पाँच करोड़, आज पाँच करोड़, सिंपल, ठीक है।
হুম, তাই তো হবে।
लेकिन यही बिजनेस जब रनिंग हो जाता है ना, जब इसका गुडविल हो जाता है, इसका सेल बढ़ जाता है, ठीक है, मार्केट में काफी अच्छा मोनोपोली क्रिएट कर लेता है, तब आपका बिजनेस का शेयर दाम पाँच करोड़ नहीं रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी बिजनेस रनिंग है, सेल हो रहा है, रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मानो कि आपका बिजनेस चालू हो चुका है, मैं एग्जाम्पल में आता हूँ, बट मेरा एग्जाम्पल का जवाब दो पहले। आपका बिजनेस आपने स्टार्ट किया था पाँच करोड़ में, लेकिन दो साल बाद आपका रनिंग हो चुका है, गुडविल हो चुका है, सेल बढ़ रहा है, मोनोपोली क्रिएट हो गया एरिया में। अब मैं आपके बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, आपको भी जरूरत है पैसे का। जैसे शार्क टैंक देखा आप लोगों ने, मैं शार्क बनना चाहता हूँ और मैं आपको बोल रहा हूँ कि भाई मैं तुम्हारे बिजनेस में इन्वेस्ट करूँगा, और मैं आपको बोल रहा हूँ कि मैं आपके बिजनेस में पाँच करोड़ देके, मैं आपके बिजनेस पे पाँच करोड़ लगा के फिफ्टी परसेंट स्टेक लेना चाह, फिफ्टी परसेंट नहीं, अब मानो बीस परसेंट, मतलब मैं बोला पाँच करोड़ तो आप मुझे बता रहे हो कि अब ठीक है पाँच करोड़ दे सकते हो, बट आपको बीस परसेंट स्टेक मिलेगा। तो अगर पाँच करोड़ देके मुझे बीस परसेंट स्टेक मिलता है तो अब हिसाब लगाओ हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना है? हाँ सर, पाँच करोड़ का वैल्यू अगर बीस परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना? अरे करो ना यूनिटरी मेथड।
कोई तो करके बताए मुझे। पाँच करोड़ के बदले अगर मुझे किसी बिज़नेस का बीस परसेंट स्टेक मिलता है।
पच्चीस करोड़।
हाँ कितना सर?
पच्चीस करोड़।
पच्चीस करोड़। ठीक है, इसका मतलब दो चार साल में आपका बिज़नेस का वैल्यूएशन और पाँच करोड़ नहीं है। अब कोई बोलेगा सर पाँच करोड़ का बदले बीस परसेंट ये कैसे डिसाइड होता है? सर ये सब्जेक्टिवली डिसाइड होता है, मैन टू मैन वेरी करता है, सिचुएशन टू सिचुएशन वेरी करता है। ये अपना अपना रीजनेबल केस है, ये अपना अपना रीजनेबल केस है कि किसको क्या चाहिए किसको क्या नहीं चाहिए। ठीक है, तो दैट इज हाउ का बिज़नेस का वैल्यूएशन क्रिएट किया जाता है। ठीक है, वो वो डिपेंड करता है सेल कितना जनरेट कर रहा है, कितना रेवेन्यू पर मंथ जनरेट करता है। ठीक है, वो सब के ऊपर बेस करके ये सब वैल्यूएशन होता है। अब मैं उस ज्यादा डिटेल्स में नहीं जाऊँगा, बस एक आइडिया देना आपको। अब आपको मन मानो कि आपको लगा कि भाई मैं अपना बिजनेस का Share Capital बना के मार्केट से पैसा रेज करूँगा, तो पाँच करोड़ का टोटल आपका कैपिटल स्टार्टिंग में, और आपने सोचा कि एक शेयर का दाम दस टका रहेगा फेस वैल्यू, तो आप मुझे बताओ कि आपका टोटल ऑथराइज कैपिटल क्या बनने वाला है, Share Capital कितना होने वाला है आपका? पचास लाख ना, हिसाब कर लो। पाँच करोड़ नंबर ऑफ एक शेयर का दाम अगर दस टका है तो आपके पास पचास ऑथराइज्ड है। अब यही ऑथराइज शेयर यहाँ पर देखो, जैसे San Bakers Limited authorise share capital पचास lakh, face value of each share is ten. In this case it can be said that the company has a five lakh share of ten each. मतलब अगर उसका ऑथराइज कैपिटल पचास लाख है, ठीक है, तो ऐसा बोला जा सकता है कि कंपनी हैज अ पाँच lakh shares of ten each. When this shares either in part or whole are allotted to various person, अब यही पचास लाख शेयर को अलग-अलग लोगों को ऑथराइज कर मतलब डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। जैसे ये जो बीकाजी जैसे आ रहा है ना अपना शेयर डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, ठीक है, अब एक एक शेयर दस टका वैल्यू है, लेकिन अगर बिजनेस रनिंग है ना तो दस टका तो फेस वैल्यू है, रनिंग बिजनेस का शेयर प्राइस थोड़ी ना दस टका होता है सर। अब इसका वैल्यूएशन करके शेयर प्राइस का दाम डिसाइड किया जाता है। अब हो सकता है कि दस का चीज सौ में बिके, दस का चीज तीन सौ में बिके, दस का चीज पाँच सौ में बिके, दस का चीज हजार में भी बिक सकता है, दो हजार में भी जा सकता है, पाँच हजार में भी जा सकता है, depending on the business valuation and all. अब वैल्यूएशंस में कई बार कोई बोलता है कि नहीं इसका वैल्यूएशन ओवर वैल्यूड है, कोई बोलता है अंडर वैल्यूड है, that's a different part, that's a different story. ठीक है, फ्यूचर डिसाइड होता है। ये शेयर वैल्यूएशन कैसे होता है ये STOCK market Classes में मुझे मौका मिलता है सिखाने का। ठीक है, फाइनेंस के क्लास में फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ठीक है, आप लोगों को जब मैं पढ़ाता हूँ S F M strategic financial management, उसमें मौका मिलता है बताने का। ठीक है, बट करेंटली मैं आपको इतना <laughs> डिटेल्स में नहीं जा पाऊँगा सर। ठीक है, फाइनेंस का पार्ट है, जब फाइनेंस पढ़ोगे तब मैं बताऊँगा। ठीक है, normally final and group two level में इसको मैं बताने का मुझे मौका मिलता है, या STOCK market Classes में। ठीक है, वो भी फंडामेंटल एनालिसिस में।
So that is how business का हिसाब किताब होता है। अब अगर किसी को मानो कंपनी का सौ शेयर चाहिए, ठीक है, तो सौ शेयर जो भी उसका प्रीमियम वैल्यू के हिसाब से आएगा, अगर प्रीमियम नहीं है सर दस टका करके है तो सौ इंटू दस। लेकिन अगर रनिंग कंपनी है, गुडविल है, ब्रांड वैल्यू है, ब्रांड इक्विटी है, तो वैल्यूएशन हो जाएगा। और क्या सर समझ में आ रहा है? हेलो,
হ্যাঁ sir.
The definition of share state that the term share includes stock. ठीक है, if a company undertakes to aggregate the fully paid up shares of various members as per their request and merge those shares into a fund, uh, then such fund is called stock. In simple words, we can say that stock is a collection of bundle of fully paid up shares. According to section 61, subsection 1, clause C, a limited company having a share capital after completing certain formalities can convert all of any of its fully paid up share into stock and reconvert that stock into fully paid up shares of any denominations. मतलब जो भी इच्छा उसका दाम लगा सकता है। Stock is started in lump sum, where a share being the smallest unit in having face value. Stock मतलब lump sum है और शेयर मतलब उसका स्मॉलेस्ट फेस वैल्यू का जो वैल्यू है उसी को शेयर बोलते हैं सर। तो originally shares are issued to the shareholders, while in case stock the fully paid up shares of the members are converted into stock afterwards. The stock is not issued originally. Originally आपको स्टॉक इशू नहीं होता है, आपको शेयर इशू होता है, but is obtained by conversion of fully paid up share. जब इशू होने के बाद सबको एक मार्च करके जब एक फंड क्रिएट किया जाता है तब उसे स्टॉक कहते हैं। That is the manufacturing process of stock. ठीक है, आई होप कि क्लियर। तो कितना तरह का Share Capital देखने को मिलता है sir? Equity Share Capital and preference Share Capital. बचपन से अकाउंट्स में करते हो सर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये दोनों Share Capital क्या है जानना है। अब इक्विटी Share Capital में भी पार्ट है sir, equity Share Capital with voting rights, equity Share Capital with differential right as to dividend voting और अदरवाइज। सर ये क्या है? इक्विटी शेयर में भी आप बाइफर्केशन बता रहे हो, अरे मैं कहाँ बता रहा हूँ, लॉ बता रहा है। And what is preference Share Capital? Sir preference Share Capital preference right देता है, प्रेफरेबल राइट देता है, ठीक है, with respect to payment of dividend and repayment of capital at the time of winding up. Winding up मतलब जब बिजनेस बंद होता है उस टाइम पे। वाइंड अप करना क्या होता है? जब बिजनेस को क्लोज किया जाता है, ठीक है। ऐसे तो नॉर्मली बिजनेस गोइंग कंसर्न है, बिजनेस कभी बंद नहीं होता, ऐसी ऐसी ही कॉन्सेप्ट में बिजनेस चलता है। लेकिन जब बिजनेस को क्लोज होना पड़ता है, ये एक लीगल प्रोसेस है। बिजनेस स्टार्ट करना आसान होता है सर, स्पेशली कंपनी, ठीक है। कंपनी स्टार्ट करना आसान है, बट कंपनी क्लोज करना इतना आसान प्रोसेस नहीं है, बिकॉज इतना ज्यादा फैला चुके हो ना आप, इतना ज्यादा स्प्रेड कर चुक कर, कर, कर जाते हैं बिजनेस, इतना सारा लोगों का पैसा, इतना सारा लोगों का लोन, इतना सारा लोगों का कैपिटल, तो it's not an easy thing to close a business, ठीक है। स्पेशली अगर वो पब्लिक लिस्टेड हो जाए तो और मुश्किल।
ठीक है? ऐसे रिसेंटली हो रहा है सर ऐसा बिजनेस, जैसे बिग बाजार, फ्यूचर ग्रुप, फ्यूचर ग्रुप का बिजनेस कितना अच्छा चल रहा था, बिग बाजार बंद हो चुका है। रिलायंस कम्युनिकेशन, अनिल अंबानी का बिजनेस बंद हो चुका है। किंगफिशर एयरलाइंस बंद हो चुका है। ठीक है, तो इसका भी लंबा प्रोसेस है, लीगल प्रोसेस है, सब लीगली होता है। जब बिजनेस को बनाया जाता है तब भी लीगल प्रोसेस है, जब बिजनेस को बंद किया जाता है उसका भी लीगल प्रोसेस है। कंपनी जो होता है ना सर, ठीक है, ऐसे एक एक गाना है सर, एक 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 भगवान का गाना है, कभी कभी सुनता हूँ सुबह सुबह, ठीक है, कृष्ण भगवान के ऊपर एक एक गाना याद आया मुझे, तू ही बनावे तू ही बिगाड़े, ठीक है। तो हाँ सर, कोई कुछ कहना चाहते हो? बोलो बोलो सर, को किसी का भी सवाल आ रहा था।
স্যার বলছি যে একটা স্মল কোনো বিজনেস, সাপোজ কোনো স্মল পার্টনারশিপ বিজনেস, সেটাকে ধরো ক্লোজ না করে সেটাকে সেল করা যেতে পারে?
हम्म स्मॉल बिजनेस को क्लोज ना करके सेल, हाँ सर नहीं कर सकते, बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हो। अगर बिजनेस स्मॉल है, रनिंग है, अगर आपको बायर मिले तो क्यों नहीं सेल होगा? क्लोज क्यों करना है? ट्रांसफर हो जाएगा, ओनरशिप ट्रांसफर हो जाएगा। आज मेरा था कल आपका हो जाएगा। अगर मुझे आपके बिजनेस पे दम दिखे तो मैं आपका बिजनेस खरीद लूंगा, क्लोज क्यों करना है? इतना दिन आपका कस्टमर मेरा कस्टमर था, आगे से आपका कस्टमर मेरा कस्टमर हो जाएगा। वही तो परचेस डील होता है, इसमें वैल्यूएशन होता है, गुडविल देखा जाता है, ठीक है। आप लोग पार्टनरशिप अकाउंट्स में भी थोड़ा बहुत किए हो, कंपनी में भी करना पड़ेगा, यही तो होता है सर। जब दो बिजनेस मिलता है तो क्या होता है, ठीक है, सब लीगली देखा जाएगा sir. Valuations, profit, loss, liability, asset, यही इसी सब चीज़ों का मतलब बेसिकली हिसाब किताब, ठीक है। जैसे मैं बोल रहा था कि कंपनी को बनाने वाला कौन है? कंपनी को बनाने वाला लॉ है, तो कंपनी को तोड़ने वाला भी लॉ ही होता है, ठीक है। तब आपका मन हुआ तो कंपनी बना दिए और आपका मन हुआ तो कंपनी को बंद कर दिए, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तू ही बनावे तू ही बिगाड़े, ठीक है। तो इट्स लाइक दैट, मतलब भगवान हम लोगों को बनाते हैं, हमें को हमको तोड़ते भी भगवान ही है, या फिर जो भी आप बोलो, ठीक है, सुपर पावर, ठीक है। सिमिलरली लॉ के पास ही ताकत होता है कंपनी बिल्ड करने का, और लॉ के पास ही ताकत होता है कंपनी को बंद करने का। सो व्हाट एवर, अब मैं आपको दो कैपिटल के बारे में, ऐसे मैं इसके बारे में बेसिक्स में भी बता के रखा था, Share Capital के बारे में, equity share capital and preference share capital. Sir मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा इक्विटी और प्रेफरेंस पे, क्यों? बिकॉज आप लोग बचपन से इक्विटी प्रेफरेंस के बारे में सुन सुन के कान पक चुका होगा आप लोगों का। मैं आप लोगों को एक सिंगल लाइन पे दोनों के बारे में बताना चाहूँगा। सर इक्विटी Share Capital क्या होता है और प्रेफरेंस Share Capital क्या होता है, ठीक है। देखो सर डेफिनेशन तो अभी आपको मैं बताऊंगा तो आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन इसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स देख लो। जैसे अगर मैं आपको, क्या हो रहा है सर, इतना नेटवर्क इशू, ठीक है, जैसे मानो कहाँ चला गया, जैसे मानो रिलायंस, ठीक है। अब रिलायंस में जो इक्विटी शेयर और प्रेफरेंस शेयर का खेल है, अब मैं आपको रिलायंस का इनकम स्टेटमेंट में लेके आता हूँ। ये रिलायंस का इनकम स्टेटमेंट है। अब रिलायंस का इनकम स्टेटमेंट में इक्विटी Share Capital और प्रेफरेंस Share Capital का क्या अंतर है आपको समझ में आ जाएगा, ध्यान से सुनना। रिलायंस ने कितना इनकम किया रिसेंट ट्रेंड में 2022 और 23 के ऑनवर्ड्स, 66,000 करोड़। दिखाई दे रहा है सर आप लोगों को? हाँ सर बोलो, ये इनकम किसका है? ये इनकम किसका है कोई बता सकते हो? यहाँ पर देखो अर्निंग पर शेयर दिया है, मतलब एक एक शेयर कितना अर्न करके दे रहा है रिलायंस का, 98 रुपीज। नेट इनकम को नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करके मिलता है। लेकिन ये जो ईपीएस है ये किसको डिनोट करता है जानते हो? ये इक्विटी शेयर होल्डर है। अब क्वेश्चन आप करोगे सर तो फिर प्रेफरेंस शेयर होल्डर कहाँ चला गया? सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर मतलब ये ना रेगुलर बेसिस में उतना देखने को नहीं मिलता, लेकिन प्रेफरेंस शेयर जो है वो भी इसके बीच में आता है। वही टैक्स देने के बाद, ठीक है, यहाँ पर तीन कॉन्सेप्ट आता है सर, इसमें तीन कॉन्सेप्ट आता है। एक होता है डिवेंचर, डिवेंचर का पेमेंट होता है सबसे पहले जब कंपनी अपना रेवेन्यू अर्न करता है, प्रॉफिट अर्न करना चालू करता है। अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है, पीबीआईटी, ये भी फाइनेंशियल पार्ट है सर, ठीक है। ईबीआईटीडीए मतलब earning before interest tax depreciation and amortization, ठीक है, मतलब ये कंपनी का अर्निंग है सर। लेकिन यहाँ से कंपनी को सबसे पहले जो भी अर्निंग रहा सबसे पहले क्या देना पड़ा, देखो I, I for interest, interest किसका होता है, डिबेंचर का होता है, डिबेंचर बॉन्ड, ये फिक्स्ड है, ये सबसे पहले देना पड़ेगा। कंपनी अपने अर्निंग से सबसे पहले इंटरेस्ट पे करेगा, यही रूल है। नॉर्मल बिजनेस के लिए भी सेम एप्लीकेबल होता है, ठीक है, चाहे कंपनी हो, पार्टनरशिप हो, सोल प्रॉपर्टीशिप हो, सिंपल, ठीक है। पहले आप इंटरेस्ट पे करो, मतलब डिबेंचर का पैसा, डिबेंचर होल्डर का पैसा पहले दो, मतलब बेसिकली लोन का पैसा पहले दो, जो मार्केट से लोन लिए थे वो पहले पे करो। और लोन का पेमेंट टैक्स, सरकार को टैक्स देने से पहले भी लोन का इंटरेस्ट देना पड़ता है। That is why PBIT से इंटरेस्ट जाने के बाद जो बचता है उसको पीबीटी बोलते हैं, मतलब प्रॉफिट बिफोर टैक्स। एंड उसके बाद आप सरकार के घर में टैक्स जमा करो, उसके बाद जो बचेगा वो नेट इनकम है। और ये नेट इनकम में सबसे पहले आप प्रेफरेंस शेयर वाले को दो।
अगर कंपनी में प्रेफरेंस शेयर होल्डर है तो वो देखना पड़ेगा कंपनी का पूरा रिपोर्ट चेक करके। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को ना एक क्या होता है, उसको फिक्स्ड इंटरेस्ट में देना पड़ता है। जैसे रिलायंस ने 66,000 करोड़ कमाया, अब मानो कि इस नेट इनकम में से यहाँ पर बाइफर्केशन नहीं है, लेकिन ये एनुअल रिपोर्ट चेक करने से पता चलेगा कि अगर प्रेफरेंस शेयर होल्डर है, मानो ऐसा है कि 14% प्रेफरेंस शेयर होल्डर, आप लोग अकाउंटेंसी में किए हो सर ये सब, 14% प्रेफरेंस शेयर, तो अगर कंपनी के पास 14% प्रेफरेंस शेयर हिसाब से प्रेफरेंस शेयर होल्डर है और प्रेफरेंस शेयर होल्डर ने कंपनी को कैपिटल दिया था, तो जो जितना कैपिटल दिया था, अगर किसी ने एक लाख दिया था तो एक लाख के बदले चौदह परसेंट इंटरेस्ट है, चौदह परसेंट का डिविडेंड दे दो सर प्रेफरेंस वाले को। सर ये देने के बाद जो बचा रहेगा वो रहेगा इक्विटी वाले का। तो प्रेफरेंस और इक्विटी में ये सबसे बड़ा फर्क है कि कंपनी का जो इनकम है उसमें पहला हक प्रेफरेंस वाले का होता है, उसके बाद इक्विटी का आता है, लेकिन कम, कम, मतलब नेट इनकम पे, ठीक है। लेकिन उससे पहले जो नॉर्मल इनकम है, ठीक है, रेवेन्यू से डिप्रिसिएशन अमोर्टाइजेशन वगैरह निकालने के बाद सबसे पहले तो डिबेंचर वाले को देता है, डिबेंचर वाले के बाद प्रेफरेंस वाले, अच्छा डिबेंचर के बाद सरकार टैक्स लेता है, उसके बाद दोनों मतलब प्रेफरेंस वाले और इक्विटी वाले, लेकिन इक्विटी और प्रेफरेंस के बीच में प्रेफरेंस पहले, तभी तो नाम है प्रेफरेंस, लेकिन वो फिक्स्ड रेट में लेता है सर, वो फिक्स रेट में लेता है, लेकिन इक्विटी का कोई फिक्स रेट नहीं होता। आप मार्केट में इन्वेस्ट करके आपको इक्विटी शेयर होल्डर को कितना रिटर्न मिलेगा इसका कोई फिक्स रेट नहीं है, सौ परसेंट भी हो सकता है, दस परसेंट भी हो सकता है, जीरो परसेंट भी हो सकता है, लॉस में भी जा सकते हो। एंटरप्रेन्योर स्किल्स होता है सर, लेकिन प्रेफरेंस वाले ऐसा नहीं करते। जो प्रेफरेंस शेयर कंपनी में देता है ना, इट्स लाइक मतलब preference is like a loan, लेकिन it's it's like a loan but ये इसके अंदर थोड़ा शेयर का भी कैरेक्टर आ गया, क्योंकि शेयर का कैरेक्टर क्यों आ गया, क्योंकि टैक्स देने के बाद प्रेफरेंस वाले को पेमेंट करना पड़ेगा, मतलब इट्स आफ्टर टैक्स आइटम। ये थोड़ा मैं फाइनेंशियल टर्म यूज कर रहा हूँ। शेयर शेयर होल्डर को टैक्स देने के बाद ही पेमेंट करने का मौका मिलता है। तो लेकिन लोन वाले को, जो जो कंपनी को लोन दिया है ना, जो कंपनी का लोन होल्डर है, बैंक है, ठीक है, जो कंपनी का डिबेंचर होल्डर है, वो उसको कंपनी को पहले देना पड़ेगा। खुद खाओ ना खाओ, खुद घर चला ना पाओ ना पाओ, पहले लोन दो, मतलब लोन का इंटरेस्ट भरो। इसीलिए प्रेफरेंस शेयर भी फिक्स रेट में लेता है और ये फिक्स रेट लोन की तरह है। जैसे लोन भी फिक्स्ड होता है, बारह परसेंट इंटरेस्ट, दस परसेंट इंटरेस्ट, सिमिलरली प्रेफरेंस भी होता है, लेकिन प्रेफरेंस टैक्स के बाद होता है और लोन टैक्स के पहले होता है। तो लोन वगैरह होता है, loan debenture is before tax, preference is after tax, and equity is always always सब कुछ देने के बाद, कंपनी अपने अर्निंग का सारा चीज देने के बाद जो बचेगा वो इक्विटी का। अगर कुछ नहीं बचा तो कुछ नहीं मिलेगा।
बाबा जी का टुल्लू। सर तो फिर शेयर मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। अरे वो का ऐसा थोड़ी है सर, ठीक है, मैं आपको तो रूल बता रहा हूँ, ठीक है, मैं तो आपको रूल बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखो क्या बोलता है अभी, the act defines preferential capital as instrument which have preferential right to dividend payment. A preferential right with compared to whom? Preferential right with compared to equity share, ठीक है। एब्सोल्यूट डिविडेंड हो सकता है, फिक्स्ड होता है, एड वैलोरम मतलब थोड़ा एडिशनल भी डिविडेंड दिया जा सकता है। And preferential repayment during winding up of the company, जब बिजनेस बंद होगा उस टाइम पे भी, जब बिजनेस, कोई भी बिजनेस वाइंडिंग अप होता है ना, मानो एक बिजनेस है, एक कंपनी बंद होने वाला है, जैसे मानो फ्यूचर ग्रुप का बिग बाजार बंद होने वाला है, है ना, कोर्ट में केस चल रहा है, बंद हो जाएगा सर कंपनी का, मुझे और कोई जगह नहीं दिख रहा है। तो जब कोई कंपनी बंद होता है, वाइंडिंग अप होता है, तो लाइन लगता है, जिसको जिसको कंपनी से पैसा मिलेगा ना, लाइन लगता है। तो सबसे पहले कुछ लोग लाइन लगाया कि भाई मेरा पैसा दे दो, फिर पीछे और भी कुछ लोग लाइन लगाया, भाई मेरा पैसा दे दो, फिर उसके पीछे और भी कुछ लोग लाइन लगाया, भाई मेरा पैसा दे दो। सर आप लोग बता सकते हो कि कौन पहले लाइन लगाएगा?
प्रेफरेंस शेयर होल्डर।
सबसे पहले लोन होल्डर।
হুম, তারপর
लोन, डिबेंचर, बॉन्ड, सब लोन होता है। लोन भी, लोन मतलब बैंक लोन। डिबेंचर और बॉन्ड में फर्क ये होता है कि bond is like government organisation bond issue करता है, ठीक है, तो सिक्योर्ड होता है। डिबेंचर इज लाइक अनसिक्योर्ड, ठीक है, मतलब डिबेंचर में सिक्योरिटी कम होता है, रिटर्न थोड़ा हाई होता है। बॉन्ड गवर्नमेंट इशू करता है, इसलिए सिक्योरिटी थोड़ा होता है। यही बॉन्ड और डिबेंचर में फर्क है, बाकी कैरेक्टर सेम है। सेकंड में कौन लाइन लगाया बोले तो प्रेफरेंस शेयर वाले, और सबसे लास्ट में लाइन में लगा होगा इक्विटी वाले।
इक्विटी।
इसीलिए इनको क्या कहा जाता है sir? True owner. True owner क्यों? जैसे हम लोग जो शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, हम कौन है? हम ट्रू ओनर है। कंपनी का प्रॉफिट भी, भी मैं हूँ, कंपनी के लॉस में भी मैं हूँ। बट प्रेफरेंस वाले is not a true owner, ये प्रेफर्ड, प्रेफर्ड ओनर है, लॉस में नहीं है, सिर्फ प्रॉफिट में है, अपना हिस्सा सिर्फ लेने के लिए। कंपनी ऐसे लोगों से क्यों पैसा लेता है? क्योंकि इनको अगर देरी करके भी देगा तो भी कोई प्रॉब्लम ज्यादा नहीं है। लोन वाले को देरी नहीं कर सकता, क्योंकि लोन का इंटरेस्ट पे करना स्टैट्यूटरी लाइबिलिटी होता है हर ऑर्गेनाइजेशन का। लोन नहीं दे पाओगे तो डिफॉल्ट हो जाएगा, आप डिफॉल्टर बन जाओगे, आपका मार्केट में गुडविल खराब हो जाएगा। प्रेफरेंस वाले को देरी करके दोगे ना, थोड़ा एडजस्ट हो सकता है, मतलब ये लोग थोड़ा सा अच्छा ठीक है बाद में दे देना, इस बार प्रॉफिट नहीं हुआ नेक्स्ट बार दे देना। इसलिए आप लोग ऐसे पढ़ते होंगे अकाउंट्स में क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर। क्यूमुलेटिव समझते हो?
क्यूमुलेटिव क्या होता है? मतलब मानो 2000 हाँ बोलो सर, बोलो बोलो।
पिछले का जोड़ के आगे ले होता रहता है इसमें इंटरेस्ट।
हाँ मतलब जोड़ते जाएँगे। मानो 2018 का इंटरेस्ट प्रेफरेंस डिविडेंड है 19 का है 20 का है, ठीक है 21 का है, सब जोड़ जाड़ के एक साथ में बाद में दूँगे। तो इनके साथ थोड़ा समय ले सकते हैं। लोन के समय नहीं होता सर, देना पड़ेगा। नहीं दोगे तो डिफॉल्टर, पेनल्टी। प्रेफरेंस के केस में इतना भी पाबंदी नहीं है, इंटरनल एडजस्टमेंट हो सकता है। और इक्विटी के केस में अगर मानो आपने शेयर में इन्वेस्ट किया, कंपनी ने आपको कुछ नहीं दिया तो कोई लीगल केस बनेगा? नहीं सर। हाँ अगर कंपनी के पास है, जानबूझ के नहीं दे रहा है, वो अलग बात। मतलब फ्रॉड या corruption is different thing, but अगर बिजनेस लॉस में चला गया जेन्युइनली और इक्विटी शेयर बोल रहे हैं मेरा पैसा मार लिया, नहीं सर, लॉस में चला गया मतलब आप भी लॉस में चले गए, क्योंकि आप ट्रू ओनर हो। सर अकाउंट्स में हम लोग जो कुछ भी करते हैं सब एज पर लॉ, समझ में आ रहा है ना sir? Shares which are not preference shares are termed as equity shares. Equity shares are further classified as plain vanilla, मतलब सेम वोटिंग राइट्स और differential equity shares. Differential equity share क्या होते हैं? Differential with respect to dividend और वोटिंग राइट्स। अब चलो इसका एक एग्जांपल देना पड़ेगा डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स का। अब याद आ जाता है, हमेशा याद नहीं आता। डिफरेंशियल वोटिंग राइट में टाटा मोटर्स, ज्यादा कंपनी डीवीआर इशू नहीं करता नॉर्मल केस में, बट जैसे टाटा मोटर्स का नॉर्मल दोनों मिलेगा आपको, टाटा मोटर्स डीवीआर भी मिलेगा और नॉर्मल टाटा मोटर्स में मिलेगा। Normal Tata Motors, normal Tata Motors में ये देखो फुल्ली पेड ऑर्डिनरी शेयर, क्या लिखा है sir? Fully paid ordinary share. कितना दाम चल रहा है टाटा मोटर्स का? 424। इसका बहुत अच्छा एनालिसिस था सर, लास्ट 2020-21 से मैं इसके बारे में बात कर रहा और लास्ट दो साल में 100 से लिया था सर, मैंने लिया था, स्टूडेंट्स को भी बोला था, लिया था बहुत लोगों ने, अभी भी किसी किसी का होल्डिंग में 100 के आसपास में लिया था। दो साल में अभी 400 का चल रहा है, बीच में 500 गया था लेकिन थोड़ा साइडवेज है, रीजन था, फंडामेंटल्स था, जो भी हो। लेकिन अब अब देखो ये तो ऑर्डिनरी था, अब ये डीवीआर देखो आप, डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स होता क्या है ऐसे डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स में?
सर डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स में ये इक्विटी शेयर ही है, बट इसमें कंपनी डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स का ना एक एडजस्टमेंट कर देता है कि भाई आपको मैं दस शेयर के बदले में एक वोट काउंट करूँगा। नॉर्मली एक शेयर एक वोट होता है, ठीक है। अब दस शेयर में एक वोट, डिफरेंशियल वोटिंग राइट। अब वोटिंग क्या होता है? कंपनी में एनुअल जनरल मीटिंग होता है सर, समझ में आ रहा है? अब जनरल मीटिंग होता है, स्पेशल जनरल मीटिंग होता है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी जनरल मीटिंग होता है। अब एक चैप्टर आएगा आप लोगों का जनरल मीटिंग के नाम पे, मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन बोल के एक चैप्टर आता है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर माना जाता है। उसमें मैं आपको वोटिंग क्या होता है बताऊँगा। अब वोट किस मैटर में होता है? कंपनी जो डिसीजन लेता है उसके ऊपर शेयर होल्डर का वोट होता है, क्योंकि कंपनी अपने मर्जी से कुछ नहीं कर पाता सर, क्योंकि जब कंपनी पब्लिकली होता है ना तो कंपनी को सबका डिसीजन लेना पड़ता है, मतलब सबका मतलब शेयर होल्डर का, ठीक है। जैसे एग्जांपल देखो, रिलायंस, जस्ट मैं लिखता हूँ एजीएम, इसका मनी कंट्रोल में अगर मुझे मिल जाए तो अच्छा रहेगा। मनी कंट्रोल में थोड़ा मुझे देखने को सुविधा होता है। ये देखो सर, इसको कॉर्पोरेट एक्शंस भी बोलते हैं। अब रिलायंस इंडस्ट्रीज का कॉर्पोरेट एक्शंस पे देखो, कॉर्पोरेट एक्शंस में क्या क्या चल रहा है, बोर्ड मीटिंग होता है, एजीएम होता है, ईजीएम होता है, देख रहे हैं सर आप लोग? हाँ, अब ये भी एक चैप्टर आएगा आप लोगों को, वो भी लॉ का पार्ट है। एजीएम क्या है, ईजीएम क्या है, उसमें होता क्या है, डिविडेंड के ऊपर भी एक चैप्टर आएगा, बोनस, स्प्लिट, राइट्स सब आता है, ठीक है, बोर्ड मीटिंग्स, ये सब लॉ है, ठीक है। अब जब कंपनी एजीएम डिक्लेयर करता है ना, स्टॉक मार्केट में जो इन्वेस्ट करते हैं वो एकदम ना जैसे मतलब बाज की तरह देखता है। बाज मतलब जो हमेशा नजर गाड़ा रहता है ना, ऐसा नजर गाड़ा रखता है कि क्यों, क्या देखना चाहता है कि कंपनी एजीएम में क्या डिसीजन लेगा, किस मैटर में वोट पड़ेगा, ठीक है, वोट कौन देगा, शेयर होल्डर देगा, ठीक है, इट्स लाइक दैट। अब ये वोटिंग राइट्स में डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स के टाइम पे ये होता है कि कंपनी आपको शेयर इशू करेगा पर, पर बदले में डिफरेंशियल वोटिंग राइट लेगा, ठीक है, बस सिंपल बात है। इशू कर सकता है कि मैं कंपनी अपना शेयर देगा बट बदले में differential voting right company reasonable way में आपको बताएगा रूल्स के हिसाब से। तो जैसे आगे आगे चलो, ठीक है, मैं आपको बहुत सारा चीज ऐसे ही बता दिया। अब देखो यहाँ पर section 43, equity share capital with reference to any company limited by shares means all share capital which is not preference share capital. तो लॉ इस तरह से बोलता है, equity share capital with reference to any company limited by shares means all shares capital which is not preference share capital. Preference share capital with reference to any company limited by shares means that part of the issued share capital of the company Which carries or would carry a preferential right, मतलब वही प्रेफरेंशियल डिविडेंड, ठीक है। Payment of dividend either as fixed, किसके केस में, प्रेफरेंस के केस में, और an amount calculated at a fixed rate which may either be free और सब्जेक्ट टू इनकम टैक्स। कभी फ्री भी हो सकता है, कभी इनकम टैक्स में सब्जेक्ट हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट का क्या रूल्स चलता है उसके ऊपर। Repayment in case of winding up, जब कंपनी बंद होता है, repayment of capital of the amount of the share capital paid up और deemed to have been paid up, whether और not there is a preferential right. जब कंपनी बंद होगा और जब कंपनी कैपिटल रिपे करेगा शेयर होल्डर को, तो उस टाइम पे क्या होता है, मैं आपको अभी बोला, प्रेफरेंस शेयर को पहले बेनिफिट दिया जाएगा, इक्विटी से पहले उनका हक आता है, ठीक है। The capital shall be deemed to be preference capital, notwithstanding that it is entitled to either or both of the following rights, that in respect of dividend in addition to the preferential right to the amount specified in subclause A, subclause 2, जो मैं आपको अभी बोल के आया, ठीक है। Sir equity share with preferential right क्या होता है? Sir rule 4 of the companies rule 2014, share capital and debenture rule 2014 contains provisions which need to be followed while issuing equity share with differential right. These are stated. Condition for the issue of equity share with differential right. क्या कंडीशन है? Section according to rule 4 subsection 1, company limited by shares. ये लिमिटेड बाय शेयर्स क्या है, लिमिटेड बाय गारंटी क्या है, कहाँ पढ़ा के रखा सर मैंने? जो लोग नहीं किया प्लीज एक बार बेसिक का क्लास मैं शेयर करता हूँ, जिनके पास नहीं है प्लीज एक बार बेसिक ऑफ Company law कर लो सर, फिर बाद में और एक बार करवाऊंगा तो और एक बार कर लेना, लेकिन प्लीज एक बार जिनका नहीं हुआ है वो कंपनी का बेसिक जरूर कर ले। अगर मैं क्लास शेयर करने बाई चांस नहीं किया या भूल गया, प्लीज मेरे से एक बार मांग लो सर, मैं दे दूंगा, ठीक है। तो according to rule 4 subsection 1, a company limited by shares may issue equity shares with differential right as to dividend, voting or otherwise, if it complies with the following condition. The article of association of a company, अब AOA, MOA, ये सब बेसिक का मैटर है सर। अब अचानक से किसी को अगर ऐसा लग रहा है सर AOA कहाँ से आ गया, तो इसके लिए मैं बार-बार बोलूंगा कि जिसका Company law का बेसिक्स वीक है वो please Company law basic class जरूर देखें। 8-10 लेक्चर है बेसिक में, and this is a very important. जो नॉर्मली आप ऐसे बोल सकते हो कि फाउंडेशन लेवल में भी पढ़ा जाता है, इंटरमीडिएट में भी पढ़ा जाता है, फाइनल में भी काम आता है, जिंदगी भर काम आता है। बेसिक सिर्फ पढ़ाई के टाइम पे नहीं, हर चीज में काम आता है। तो article of association of the company authorise the issue of shares with differential right. तो ये ऑथराइज देता है एओए, तो मतलब कंपनी का जो कॉन्स्टिट्यूशन का रूल बुक होता है, एमओए मतलब कॉन्स्टिट्यूशन, एओए मतलब रूल बुक, वहां पर ये अथॉरिटी मिलता है कि हम डिफरेंशियल राइट दे सकते हैं। जैसे कि टाटा मोटर्स जो डीवीआर इशू किया है उसको एओए में राइट मिला है, तभी जाके वो कर सकता है, और ये आरओसी में फाइल करना पड़ता है, तभी जाके वो परमिशन मिलता है सेबी के थ्रू से।
The issue of shares is authorized by an ordinary resolutions passed at a general meeting of the shareholders. अब ये रेजोल्यूशंस भी मैं आपको, आपको आगे आगे बताऊंगा जब मैं जनरल मीटिंग पढ़ाऊंगा। ये रेजोल्यूशन क्या होता है, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन, स्पेशल रेजोल्यूशंस, ठीक है। तो the issue of share is authorized by an ordinary resolutions passed at the general meeting of the shareholder, where the equity shares of the company are listed on a recognized stock exchange. Recognized stock exchange मतलब like Bombay Stock Exchange, National Stock Exchange. जैसे इंडिया में करंटली सात स्टॉक एक्सचेंज लिस्टेड है, मतलब प्रॉपर है, उसमें से दो पॉपुलर और दो important, that is NSE and BSE. इसके अलावा कुछ कमोडिटी एक्सचेंज है लाइक एमसीएक्स, एनसीडीएक्स, ठीक है, ये सब कुछ है। कलकत्ता स्टॉक एक्सचेंज एक्टिव है मतलब, लेकिन वहां पर ट्रेड नहीं होता, ठीक है, एक्टिव में से है बट ट्रेड नहीं होता। बाकी और भी था, बंद कर दिया गया। इंडिया के हर एक सिटी में ऑलमोस्ट सारे सिटी में स्टॉक एक्सचेंज हुआ करता था, बट सबको मतलब इसको बोल सकते हो आप सेंट्रलाइज कर दिया गया। पहले डिसेंट्रलाइज था, हर हर शहर में स्टॉक एक्सचेंज हुआ करता था, अभी नहीं है। ये भी मैंने लास्ट क्लास में बताया था, प्रोस्पेक्टस, वहां पर स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बताना पड़ता है ना, तभी मैंने बता दिया। So where the equity share of a company are listed on a recognized stock exchange, the issue of such share shall be approved by the shareholder through postal ballot. अब ये पोस्टल बैलेट क्या है, वोट देना पड़ता है। मैं आपको बोला ना, मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन में इसके बारे में मुझे चर्चा करने का मौका मिलेगा। The voting power in respect of share with differential right of the company shall not exceed 74% of the total voting power, including voting power in respect of equity share with differential right issued at any point of time. मतलब कहने का क्या मतलब है, the voting power in respect of shares with DVR, मतलब जो कंपनी डीवीआर इशू करता है, जैसे कि टाटा मोटर्स ने डीवीआर इशू किया, तो यहाँ पर क्या बोलता है, तो उसमें जो वोटिंग पावर है वो वोटिंग पावर टोटल जो वोटिंग पावर है उसका 74% से ज्यादा नहीं हो सकता, including voting power in respect of equity share with DVR issued at any point of time. कभी भी इशू करे तो 74% ऑफ टोटल वोटिंग पावर से ज्यादा डीवीआर का पावर नहीं हो सकता, ठीक है। अगर कभी ओमिटेड कुछ पॉइंट हो जाए, मतलब बात बोला नहीं गया, ठीक है, तो इस केस में भी डीवीआर इशू किया जा सकता है। The company has not defaulted in filing financial statement, ठीक है, अगर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ओमिट नहीं करेगा तो कर सकता है। अगर कंपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट डिफॉल्ट नहीं किया तो भी कर सकता है। The company has no subsisting default in payment of declared dividend of shareholder, तो भी कर सकता है। मतलब यहाँ पर क्या पॉइंट पढ़ रहे हैं हम लोग? हाँ सर, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? Condition for the issue of equity share with differential voting right, ठीक है, कि कंपनी किस किस केस में डीवीआर इशू कर सकता है, इसका एक लिस्ट दिया है, ठीक है। अच्छा, ये जो कुछ भी होता है कौन देखता है सर? ये जो कुछ भी कंपनी करता है इसमें एक चीज देखना पड़ता है, company has not been penalised by court और ट्राइब्यूनल ड्यूरिंग द लास्ट तीन साल। लास्ट तीन साल में कंपनी के ऊपर किसी भी तरह का कोर्ट केस या पेनल्टी नहीं है under Reserve Bank of India Act, under Security Exchange Board of India Act 1992, SEBI Act, under Security Contract Regulation Act 1956, और foreign exchange management act 1999 FEMA, ये सभी एक्ट आज नहीं तो कल सबको पढ़ना है। ऐसे CS लोग तो एग्जीक्यूटिव लेवल में ही पढ़ लेता है, फाइनल में भी पढ़ेगा। और जो लोग CA CMA में पढ़ता है उनको इंटर में नहीं है बट फाइनल में है। सेबी, आरबीआई, एससीआरए, फेमा सब पढ़ना पड़ेगा, आज नहीं तो कल, ठीक है। अच्छा अच्छा, content of explanatory statement, rule 4 subsection 2 states that explanatory statement to be annexed to the notice of the general meeting or the postal ballot shall contain various matters like particulars of the issue of including its size, details of differential right, मतलब क्या करना है वो बोलता है, ठीक है। Restriction on conversion of equity share capital with voting rights into equity share capital carrying differential voting rights, ठीक है। Rule 4 subsection 3 में स्पेसिफाई किया जाता है that the company shall not convert its existing equity share capital with voting rights into equity share capital carrying differential, मतलब एग्जिस्टिंग जो share capital normal equity share hold करता है अब उनको डीबीआर में कन्वर्ट नहीं कर सकते एंड वाइस वर्सा। डीबीआर को नॉर्मल इक्विटी शेयर में कन्वर्ट नहीं कर सकते, नॉर्मल इक्विटी को डीबीआर में कन्वर्ट नहीं कर सकते। इसमें रूल 4 सबसेक्शन 3 में रेस्ट्रिक्शन है। Disclosure in the board report, ठीक है, बोर्ड मीटिंग में बोर्ड रिपोर्ट रेडी होता है। बोर्ड में कौन होता है? Board of members like promoter होगा, ठीक है, प्रमोटर होते हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर्स होते हैं, ठीक है, ये लोगों का जो एरिया होता है, फाइनेंशियल ऑफिसर्स होते हैं, सीएफओ होते हैं। According to Rule 4, subsection 4, the Board of Directors shall inter alia disclose the specified particular to the board report for financial year in which the issue of equity share with differential right was completed. मतलब अगर कंप्लीट हुआ है तो रिपोर्ट देना पड़ता है। ये कहाँ मिलता है सब? एनुअल जनरल मीटिंग में, मतलब सॉरी एनुअल जनरल मीटिंग में नहीं, एनुअल रिपोर्ट में। अब कभी एनुअल रिपोर्ट कंपनी का अगर आप डाउनलोड करके पढ़ोगे ना तो आपको उसके अंदर सारा डिटेल्स मिलता है कि बोर्ड रिपोर्ट देना पड़ता है। जब आप लोग आगे जाके, जब आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा, जब आप प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, तब आप लोगों को ना रिपोर्ट रेडी करना होता है। अच्छा, ये रिलायंस का रिपोर्ट है, आई थिंक रिलायंस का है कि किसका है? हाँ, रिलायंस का है। अब इसके अंदर सारा रिपोर्ट सबमिट करना पड़ता है, ठीक है, सब बताना पड़ेगा, तभी जाके वो रिपोर्ट बनता है सर। आगे आगे जब, जब जैसे जो होगा मैं आपको दिखाऊँगा, ठीक है। Disclosure of the board report, right to the holders of equity share with differential right, particular of share to be maintained in the registered of member. तो जो कुछ भी मेंटेन करेगा रूल 4 सबसेक्शन 6 के तहत provides that where company issue equity share with differential right, the register of member maintained under section 88 shall contain all the relevant particulars of the shares of so issued along with the details of the shareholder. मतलब किसके पास है, क्या है, सब मेंटेन करना है डीवीआर के बारे में। बस वो बोल दिया कौन सा रूल में है नहीं है, आपको याद करना है। जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको रूल के हिसाब से ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए लॉ ऐसा ही है सर, मेन पॉइंट जानो और फिर रीड करते जाओगे तो समझ में ऐसे ही आता जाएगा कि भाई क्यों है, क्यों किस लिए है। रूल है, अगर प्रैक्टिकल एस्पेक्ट पता है तो रूल याद करना पड़ेगा, और क्या। Certificate of share section 46, A certificate of share is required when shares are issued in physical form. आजकल तो डिजिटल होता है ना, डीमैट, जो लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं सबका डिजिटल है, और डीमैट अभी मैंडेटरी है अगर स्टॉक मार्केट लिस्टेड है तो, बट अभी भी प्राइवेट कंपनी में फिजिकल फॉर्म चलता है। तो section 46 contain provision which regulate certificate of shares. There stated as under. Share certificate is a prima facie evidence of title. Prima facie क्या होता है sir? Prima facie is a Latin phrase. Prima facie का मतलब होता है प्राइमरी। तो किसी के पास अगर शेयर सर्टिफिकेट है, इसका मतलब ये एविडेंस हुआ कि आपके पास कंपनी का शेयर है। तो according to section 46, a certificate issued under the common seal, if any, of the company or signed by two directors, ठीक है, signed by two directors, और कौन साइन कर सकता है? कंपनी सेक्रेटरी के पास पावर है सर, ठीक है, डायरेक्टर कर सकता है, CS कर सकता है। कंपनी के एनुअल रिपोर्ट चेक करोगे ना तो वहां पर भी जो फाइनेंशियल रिपोर्ट निकलते हैं, कंपनी का जो फाइनेंशियल रिपोर्ट निकलता है ना, उसमें भी डायरेक्टर तो होता ही है, और डायरेक्टर के साथ साथ CS का भी पावर है सर। और CS को इसीलिए तो बनाया गया है कि ताकि वो कंपनी का लीगल मैटर को संभाल पाए, ठीक है, क्योंकि उसके पास ये अथॉरिटी है, क्योंकि चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑडिट करने में बिजी रहेगा, कॉस्ट अकाउंटेंट बिजनेस वैल्यूएशन में कॉस्टिंग मेंटेन करने में बिजी रहेगा, तो CS क्या करेगा? CS का काम यही है सर कि वो कंपनी का ये सब लीगल इश्यूज को मेंटेन करने का काम करे, ठीक है। मैं आपको एनुअल रिपोर्ट में नेक्स्ट क्लास में दिखाऊंगा, ठीक है। Prima facie evidence of title section 46 के हिसाब से। Issue of duplicate certificate, section 46 subsection state that a duplicate certificate of shares may be issued if such certificate is proved to have been lost or destroyed, has been defaced, multi, multi, uh, mutilated or surrendered to the company. अगर नहीं रहा तो डुप्लीकेट इशू भी कर सकते हैं। Manner of issue of certificate, duplicate certificate, उसका मैनर बोल दिया सर सेक्शन 46 सबसेक्शन 3 में। Share held in depository form according to section 46 subsection 4, where subsection 4 क्या बोलते हैं sir? Where a share is held in the depository form, the record of the depository is the prima facie evidence. Depository कौन होता है? एनएसडीएल सीडीएसएल का डिपॉजिटरी कॉन्सेप्ट होता है। मैं नेक्स्ट क्लास में आपको एनएसडीएल सीडीएस के बारे में बताऊंगा सर, ठीक है, ये होता है सर, ठीक है। जब कोई कंपनी जैसे डीमैट, नेक्स्ट क्लास में ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, डीमटेरियलाइजेशन ऑफ सिक्योरिटीज, ठीक है, कि शेयर को डीमैट में कैसे रखा जाता है। हम लोग बोलते हैं ना शेयर मार्केट में आना हो तो डीमैट अकाउंट ओपन करना है, तो अभी डीमैट का क्या रोल है, ठीक है, डीमैट को कौन संभालता है, ठीक है, ये बात मैं करूंगा सर, ठीक है। फिर वोटिंग राइट्स में कुछ और बात करना है, अब ये चलेगा सर, Share Capital Debenture पे भी बहुत सारा बात करना बाकी है, ठीक है। बस इतना ही कहूंगा कि आप लोग जितना आज जाना, आप लोग हो सके तो घर पे एक बार गो थ्रू करना चालू करें, आपको सारा चीज धीरे धीरे समझ में आ जाएगा sir. If you understand, understand the practical approach तो आपको लॉ समझने में दिक्कत नहीं होगा, बट अगर आप इसका प्रैक्टिकल अप्रोच नहीं समझते तो आपको लॉ समझने में दिक्कत होगा सर, ठीक है? इसीलिए मैं हमेशा प्रैक्टिकल पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान देता हूँ कि भाई क्या काम है जानो, क्या क्या यूज़ है जानो, तो ऑटोमेटिकली आप समझ जाओगे। जिन लोगों का issue of prospectus chapter complete हो चुका है उनके लिए बोलूँगा कि आप लोग इशू ऑफ प्रॉस्पेक्टस चैप्टर के नीचे जितना सारा क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट टेन क्वेश्चन है, सारा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें अच्छे से, क्योंकि मैं पूछने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ। और जिनका नहीं हुआ है वो इशू ऑफ प्रॉस्पेक्टस का क्लास मेरे से ले और एक बार देखे, फिर अगर कोई डाउट रहे तो मुझे पूछे, मैं जब क्वेश्चन आंसर सेशन डिस्कशन करूँ तो भी आप उसमें पार्टिसिपेट कर पाओ, ठीक है? और जिन लोगों का बेसिक्स अभी तक बैकअप नहीं लिया गया है या फिर थोड़ा सा बैकअप लेके बेसिक्स को रिवाइज करना है, प्लीज बेसिक्स कर लो सर, ठीक है? बस आज इतना ही है, नेक्स्ट क्लास में आगे का बात कंटिन्यू करेंगे सर, ठीक है?
सर जो बेसिस का टेन लेक्चर है उसमें वो चैप्टर वन और टू दोनों कवर है।
बोलो सर। उसमें सिर्फ चैप्टर वन है सर, मतलब दैट इज चैप्टर वन में कुछ वो चैप्टर टू है मोस्ट प्रोबेबली, चैप्टर टू है, मतलब वही क्या मतलब ओवरऑल जो Incorporation of companies etcetera यही सब है।
Incorporation of company.
एक है सर आप लोगों का एक वर्ड्स का कुछ है, टेक्निकल टर्म्स वगैरह का, उसका मैंने अभी तक कुछ करा नहीं, जब बाद में होगा मैं बता दूंगा, ठीक है? बेसिकली चैप्टर टू जो है वही कवर है। ठीक है sir, tata, good night,
Bye sir.
bye sir,
Bye sir.
Bye sir.
bye sir.